हेलो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है ओपरेटर्स एंड देर कॉम्मूटेशन रिलेशन दोस्तों अगर आप क्वांटम मेकेनिक्स पढ़ रहे हैं तो मैं आपको बता दू कि आज का ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्यों इंपॉर्टेंट होने वाला ह आपके जितने भी कॉच्शन पूचे जाएंगे वह सब भी कवर करवाऊंगा और आज की इस वीडियो में मैं जो भी कॉम्मूटेशन लेवल के एक्जाम होते हैं जैसे नेक का होता है या असिस्टेंट प्रोफेसर का हो सकता है या फिजिक्स के लेक्शन का है एक्जाम हो है दोस्तो आज का वीदियो कफी लंबा बनने वाला को कैसे डाब नाया ऑपेटर की कोमेडेशन रिलेशन को पूछे घालेंगा क्योंकि वीडियो लंबा होने वाला है इस वजय से मैंने इस वीडियो के दो पार्ट बनाए जिसको जिस पार्ट में इंट्रस्ट वह आप डिरेक्ली देख सकते हो मैं टाइम डिस्क्रेप्स नॉक्स में डाल दूंगा तो फ़स्ट जो पार्ट हुगा इ उसके बारे में हम discuss करेंगे तो उसको हम किस topic में discuss करेंगे important operators in quantum mechanics में और दूसरी बात यह नहीं आती है कि फिर जब ही जब हमको यह पता चल चुका है कि quantum mechanics में important operator conference है उसके बाद उन operator के बीच में commutation relation कैसी कैसी exist करती है या उनकी commutation relation को हम कैसे solve कर सकते हैं यह हम discuss करेंगे इस वीडियो के second part में जिसको मैं नाम दूंगा commutation relation between operators तो अब start करते हैं आज का यह वीडियो तो अब इस वीडियो में बात करते हैं इस वीडियो के first part की जिसको हमने नाम दिया था important operator in quantum mechanics तो सबसे पहले इस topic के अंदर हम यह बात कर लेते की operator quantum mechanics में किसको कहते हैं तो मैंने operator के definition लिखी है in quantum mechanics operator can be a function any mathematical operation or matrix by which we can determine eigenvalue and eigenfunction for a physical system most important operator used in quantum mechanics are this ठीक है तो कहने का मतलब है जो operator के definition है वो यही तख है और इस definition मैं मैंने क्या लिखाया वो शुम्झा दिका हूँ कि quantum mechanics में operator क्या होते है operator quantum mechanics में कोई function हो सकता है कोई mathematical operation हो सकता है mathematical operation means addition, subtraction, multiplication, differentiation, integration इस type का कोई operator हो सकता है और matrix हो सकते है यानि quantum mechanics में operator क्या हो सकता है एक function हो सकता है, कोई mathematical operation हो सकता है या matrix हो सकती है अब quantum mechanics में इनकी जरुवत क्यों पाड़ी operator की च्योंकि quantum mechanics में किसी physical system के लिए eigen value and eigen function को calculate ही हम operator की help से करते हैं ठीक है? यह definition है, definition का मतलब ही यही है कि quantum mechanics में operator वो सब चीज़े होती है हो सब चीज़े में function हो सकता है, mathematical operation हो सकता है या matrix हो सकता है, यह सब जो चीज़े हैं जिनको हम quantum mechanics में operator कह रहे हैं उनकी help से हम quantum mechanics में किसी physical system के लिए eigen value and eigen function को calculate कर पाते हैं अगर यह operator ना होते हैं quantum mechanics में तो हम किसी physical system के लिए ना तो eigen value calculate कर पाते हैं ना तो आइगन फॉंशन कैल्कुलेट करता है, तीक है, और यह सब मैंने discuss किस विडियो में किया है, मैं आपको भो भी बता देता हूँ, यह quantum mechanics के 15 विडियो में मैंने इस इन बातों पर डिसक्स किया है उसका मैंने टाइटल दिया था आइगन वेल्यू एड आइगन फॉंक्शन तो आप नोट करना चाहाँ तो नोट कर लो इस बात को कि आप इस definition की detail में अगर जाना चाहते हो तो इस definition की detail मैंने कहा किस वीडियो में explain की है वो है quantum mechanics 15 आइगन वेल्यू एड आइगन फॉंक्शन तो इसमें हमने इसे बहुत clear ली बताया है कि कैसे quantum mechanics में एक operator की help से हम किसी physical system के लिए आइगन वेल्यू एड आइगन फॉंक्शन को calculate कर सकते हैं क्योंकि यह सब मैं already एक मेडियो में discuss कर चुका हूं तो आज मैं इसके बारे में कोई बात ने करूगा आज हम जिसके बारे में बात करेंगे वो है most important operator used in quantum mechanics यहनि quantum mechanics में जो most important operator है वो कौन-कौन से operator है जिनको frequently पूछा जाता है किसी competition exam में उनका expression या उनका operation यह सब पूछा जाता है किसी competition exam में तो वो most important quantum mechanical operator कौन-कौन से हो सकते हैं वो हो सकता है position operator वो सकता है momentum operator वो सकता है velocity operator वो हो सकता है kinetic energy operator वो हो सकता है total energy operator जिसको हम Hamiltonian operator भी बोलते हैं ठीक है यह दुनों एक ही operator है अलग अलग नामी यहनि complètement energy operator को कहते हैं quantum mechanics में फिर next operator है energy operator फिर उसके बाद angular momentum operator और उसके बाद आता है ladder operator तो quantum mechanics में ये operator काफी important है क्योंकि competition exam में इन operator के expression पूछे जा सकते हैं तो एक एक करके discuss करते हैं इन सभी operator के expression कैसे होते हैं और ये operator quantum mechanics में काम कैसे करते हैं तो इसको पॉच्च करके नोट करना चाहा तो नोट कर लो मैं मिटा रहाँ तो most important operator in quantum mechanics में सबसे पहले बाद कर लेते हैं फॉस्ट operator जिसको हमने नाम दिया था position operator position operator ठीक है तो position operator आपके coordinate system पे depend करते हैं for example अगर मैं Cartesian coordinate system यूज़ कर रहा हूँ Cartesian coordinate system ठीक है तो Cartesian coordinate system अगर हमने quantum mechanics में यूज़ कर रखता है तो position operator क्या हो सकता है x हो सकता है y हो सकता है z हो सकता है clear हो भी बाद कहने का मतलब यह variable है यह इनको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ जिनको हम quantum mechanics में as an operator treat करते है अगर हम quantum mechanics में Cartesian coordinate system का यूज़ कर रहे है तो उस case में operator हमारे x, y और z ही होंगे ठीक है जटक है clear हो भी बाद बट अगर हम polar spherical polar coordinate system ले रहे है spherical polar coordinate system ले रहे है तो उस case में हमारा जो r है वही operator होता है यह जो r है यह r actual में हम ऐसे लिखते हैं vector की खौ़म में x i cap y j cap plus z k कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं Cartesian coordinate system ले रहा हूँ तो x cap y cap z cap हमारे operator होंगे बट अगर मैं spherical polar coordinate system ले रहा हूँ जिसमें r कुछ ऐसे relationship में x y z के साथ होता है तो यह r o operator हम कहने तो कहने का मतलब है quantum mechanics में position operator कौन कोन से हो सकते हैं अगर Cartesian coordinate system है तो x y z variable ही हमारे क्या होंगे position operator होंगे और अगर spherical polar coordinate system अगर हमने यूज के है quantum mechanics में तो हमारा जो यह r variable होगा यह जो r variable होगा वही हमारा position operator होगा यह cap unit vector को represent नहीं करता यह बात आप क्योंकि हम unit vector के उपर भी cap लगाते थे जैसे i cap, j cap और k cap तो यहाँ cap का notation क्या दिखाता था? unit vector यहाँ पर यहाँ पर जो cap हम लगा रहे हैं यह जो cap लगा रहे हैं यह क्या represent कर रहा है operator यह बात भूलना मैं clear होगे बात अब यह operator काम कहते करते हैं just for example अगर मुझे position पोजीशन पोजीशन ऑपरेटर पोजीशन ऑपरेटर एक्स किसी function साई पर ऑपरेट होता है तो जस्ट इसका multiply हो जाएगा साई के साथ और कुछ नहीं कर सकता है एने का मतलब जैसे for example य ऑपरेटर साई एक्स पे ऑपरेट होता है तो यह जस्ट multiply हो जाएगा साई एक्स के साथ इसी तरह से जड़ ऑपरेटर अगर function पे ऑपरेट होता है तो यह ज़स्ट क्या करेगा multiply करेगा ज़स्ट वेरिएबल का साई एक्स function के साथ ऐसी for example लगा मिलेई यह आड़ है आड उपरेटर रवएरिएबल है उपरेटर क्यूंप में तो अगर भी सी function के साथ मैंने किसी function पे ऑपेरेट किया तो यह क्या करेगा सिर्फ multiply करेगा R variable का इस function के साथ multiply सरेगा बस और कुछ नहीं कर सकता यह position operator तो जब यह कुछ कर नहीं सकता तो position operator को हम quantum mechanics में average position को measure करने के लिए करते है average position यानि expectation value of x इस notation को हम क्या कहते है average value of x यह इसको हम और क्या कह सकते है expectation value of x cap operator ठीक है आप कोई नाम दे सकते है कहने का बलाव है जब यह कुछ करनी नहीं सकता है यह सिर्फ multiply हो सकता है तो quantum mechanics में इसको calculate करने के लिए हम average value के formula का use करते है तो average value कैसे calculate करते हैं किसी operator के लिए for example x के लिए मैं बताऊं तो x के लिए यह formula हो जाता है integration si x si यह x si star हो जागा si star means complex conjugate of si upon si star si यहाँ पर dx यहाँ पर dx हम यहाँ अजूम कर रहे हैं कि जितने भी यहाँ पर मैंने wave function यूच किया है वो क्या है function of x है clear हो गई बार तो इस तरह से हम x की average value को calculate कर सकते हैं क्योंकि x के लिए पर राएक से multiply कर रहा है तो हम practically क्या जानते हैं किसी complex conjugate का उसी function से अगर multiply करें तो क्या होता है mod का square यूचता है तो यहनि यह formula क्या बंद आएगा integration x multiply by si mod का square dx upon integration si mod का square dx इस formulated through हम x की expectation value calculate कर पाते हैं ठीक है जो भी चीज़ note करनी है आप पहुच करके note करते हाँ करो ठीक है तो कहने का मतलब क्या है कि quantum mechanics में position operators सिर्फ और सिर्फ variables होते है जिनका काम सिर्फ function से multiply होना होता है ठीक है for example x के लिए ऐसा होगा तो y के लिए भी same तरेल से हम formula बना सकते हैं लेकिन वहाँ पे function y के respect में होना चाहिए जब यहाँ पे function for example function x का हो function y का हो और यह function z का हो ठीक है ऐसी यहाँ function y का हो और यहाँ function किसका हो जैट का हो और यहाँ function जो हो R का हो अगर ऐसी condition ऐसी situation है तो मैं R operator की expectation value का formula कैसे बना सकता हूँ साइ स्टार आर साइ दी आर अपॉन साइ स्टार साइ दी आर क्लियर होगे गाथ ठीक है यह इसको और क्योंकि आर का काम से रिख मल्टिप्लाई होना है तो यह आर साइ मौड का स्क्वाइड दी आर अपॉन स्टारी मौड स्क्वाइड दी आर ठीक है यह फॉर्म ने बन जाए यह इंगे तो कहने का मतलब में पोजिशन ऑपरेटर क्या होते हैं सिर्फ वैलियेबल होते हैं ठीक है उनका काम सिर्फ मल्टिप्लाई करना होता है फॉंक्शन के साथ और उसके लिए हम क्या क्या बते हैं क्वांटम में में एब्रेज़ेट करते हैं इसको अगर आपको पहुंच करना मालत ओंकर दो में मिटा रहा हूँ अब बात करते हैं, quantum mechanics में momentum operator का expression कैसा होता है, तो for example, अगर मुझे momentum के x component को calculate करना है, तो quantum mechanics में इसके operator को px kept से refusion करते हैं, पर इसका expression होता है, minus ih cross del y del x होता है, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, h cross upon i del by del x, इसी तरह से momentum के y component को calculate सेने के लिए जो operator होता है, उसे py से denote करते हैं, यानि py cap से denote करते हैं, और इसका expression होता है, minus i h cross del by del y, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, h cross upon i del by del y, clear होगी बात, और ऐसे ही momentum के z component को calculate करने के लिए, p z cap operator का यूज़ करते हैं, और इसका expression होता है, minus i h cross del by del y, is equal to, हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, h cross upon i del by del y, ठीक है, एक और important बाद बतातू कि ये mathematical expression किसी momentum operator के, मैंने कैसे, इनको कैसे develop लगते हैं, ये साब technique मैंने आपको सिखाई है, उस वीडियो का number बदा लेता हूं है आपको, हाँ, ये है energy, मतलब आप इसका video number तो नहीं है, लेकिन मैंने directly एक video बनाया है, जिसमें energy operator and momentum operator के बारे में discuss किया है, तो आप वो video check out कर सकते हो कि कैसे momentum operator के x component का expression आया quantum mechanics में, और कैसे momentum operator के y component का expression आया quantum mechanics में, तो यह operator का expression होगी, अब बहुत सारे बच्चे confused होते हैं, for example, जहां यह partial by partial x है, उसे कभी-कभी d by dx लिख देते हैं, but d by dx और partial by partial x का मतलब अलग-अलग होता है, यह दोनों एक नहीं हो सकते हैं, क्यों एक नहीं हो सकते हैं, उसको समझते हैं, for example, मेरे पास एक function है, x, y, ठीक है, तो अगर मैं इस function का differentiation यहने d by dx निकालूं, तो इस function का d by dx क्या मिल जाएगा मुझे, मिलेगा, पहले हम x का differentiation कर लेते हैं, तो x का differentiation 1 into y, प्लस, फिर हम x को छोड़ेंगे और y का differentiation करेंगे, तो कहने का मजलब है, इसका result आ रहा है, y, प्लस, x, dy, by, dx, तो आप clearly देख सकते हो, df by dx किस तरह से काम करता है, अब इसी को मैं बात कर लोँ, कि partial by partial x कर से काम करता है, अगेन हम partial by partial x को function पे operate करते हैं, same function पे, तो इसका काम क्या होता है, सिर्फ x का differentiation करना होता है, तो x का differentiation होगा, y भज जाएगा, तो आपको clearly देख रहा है कि df by dx अलग आ रहा है, और partial f by partial x अलग आ रहा है, इसका मतलब partial by partial x equal नहीं है d by dx के, तो यह बार अपने माइन में बैठा लो, अभी से, तो एक्जाम में कभी भी expression को लिखके आना हो, तो आप partial by partial x, partial by partial y और partial by partial z, मैंने यह जैड नहीं रहे है, का यूज करेंगे, है तिक आपको समझ में आ गया है, ठीक है, बट यह तो momentum के component की बार होगी ना, कहने का मतलब है, अगर मुझे quantum mechanics में momentum के x component को calculate करना हो, momentum के y component को calculate करना हो, या momentum के z component को calculate करना हो, तो उसके लिए operator ही है, अगर मैं कहूँ कि पूरा का पूरा momentum calculate करना है, जैसे physics में किसी particle के momentum का complete expression क्या होता है, p x i cap, p y j cap, p z k cap, तो आपसे अगर पूछे कि momentum operator का expression मता हो, उसके component का expression मत बता, तो momentum operator के expression को हम p cap से दिखाएंगे, उसके नीचे कोई suffix में x, y या z नहीं ला रहे हैंगे, और इनको operator से replace कर दिएंगे, तो operator क्या है, सबके आगे minus i h cross लगा है, तो minus i h cross में common दे ले रहा हूँ, bracket के अंदर क्या बच जाता है, i cap, del by del x, plus j cap, del by del y, plus k cap, del by del z, या आप इसको ऐसे लिख सकते हो, या again, आप इसकी form इस सरह से लिख सकते हो, h cross upon i, i cap, del by del x, plus j cap, del by del y, plus k cap, del by del z, I think आपको समझ में आ जाएंगे, cleaner हो गई दा, पर यहां यहां एक interesting fact जुड़ा है, इस momentum operator को लेके, क्या कि हमें पहले से हमने bsc में पढ़ रखाय एक gradient operator होता है, कैसा होता है वो, i del by del x, i cap, plus j cap, del by del y, plus k cap, del by del z, इस तरह से एक operator हम पहले से यूज करते हैं, जैसे हम gradient बोलते हैं, gradient, ठीक है, तो कहने का मतलब है, इस momentum operator को shortcut में भी लिख सकता हूँ, तो shortcut में जब मैं लिखूंगा, तो p cap is equal to minus i h cross gradient, या आप इसको लिख सकते हो, h cross upon i gradient, ठीक है, तो इस तरह से आप इसको calculate कर सकते हैं, ठीक है, तो momentum operator की ये दीन formula, plus momentum operator का ये एक और formula, एक और formula आता है, generally use होता है, momentum operator की square का formula, ठीक है, अब square कैसा होता है, इसको आप पहुच करके note below में बिखा रहा हूँ, square का ये formula करें पूछा जाता है, अब square कैसे बनाएंगे, तो वो देख लो, कहने का मतलब क्या है, कि मुझे momentum operator की square का formula बनाता है, तो चीड़ी सीदी बात है मुमेंटम coat अब इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे मुझे क्या करना है पी एक्स को पी एक्स के ऑपरेटर से रिप्लेस करना है पी वाई को पी वाई के ऑपरेटर से रिप्लेस करना है और पी जैड को पी जैड के ऑपरेटर से रिप्लेस करना है ठीक है तो काम सुरू कर दे जगे चाहिए तो उनको मैं मिटा देता हूँ यह सब आप पहाँच करके नोट करते रहा करो ठीक है तो सिंपल जी बात है मैं को सब याद है आप value को टनफ शुरू कर दो जैसे PX operator का स्क्वार क्या है minus IH cross del by del X का स्क्वार plus minus IH cross del by del Y का गोल स्क्वार plus minus IH cross del by del Z का होल स्क्वार क्लियर हुई बात आप चाहो तो इसके देखे कौनता expression यूज कर सकते हूँ जो दूसरा मैंने बताया था H cross upon I H cross upon I del by del X का होल स्क्वार plus H cross upon I del by del Y का होल स्क्वार plus H cross upon I del by del Z का होल स्क्वार आप श्योर रहो ये P स्क्वार अपरेटर सेम आई रहा चाहें आप वैल्यू कुछ ऐसे पुट कर लो चाहें वैल्यू कुछ ऐसे पुट कर लो चाहें तो क्या हो जाएगा पी ओपरेटर का स्क्वार क्या हो जाएगा क्यों कि मैंने इसको अपरेटर से रिप्लेस कर दिया तो यह अपरेटर बनी है तो क्या हो जाएगा देखो i square minus i square क्या होता है जाये आप i square equal to करो तब भी 1 ही होगा minus 1 ही होगा फिक है इसको सई से नहीं परेटर mynews i का पुर इस पर. यहाँ पे भी minus 1 होता है यहाँ पे भी minus 1 होता है तो दोनों situation में हमें क्या मिलेगा आगे से minus 1 क्योंकि यहाँ पर minus i square है और यहाँ पर i square है तो simple जी बात है यहाँ minus h cross square आ जाएगा सब के आगे h cross square आ जाएगा और bracket के अंदर क्या आ जाएगा del square by del x square plus del square by del y square plus del square by del z square ठीक है अब इसको भी एक symbol से represent कर सकते हैं वो symbol है delta square delta square को हम del by del x square बोलते है plus del by del y square plus del by del z square इस तरह से हम delta square को represent करते हैं ठीक है तो क्या होगा हमारा overall momentum operator के square का formula होगा minus h square delta square ठीक है ऐसे आप calculate कर सकते हैं clear होगे बात second method से भी calculate कर देसे हैं देखो होता क्या है जो हमारा momentum operator था वो क्या था minus i h cross delta तो momentum operator का square क्या हो जाएगा minus i cat i h cat delta का whole square थादू तो क्या हो जाएगा minus h cross delta square तो आप यहां से भी उसे calculate करोगे answer से में आगा यह second method है अब आप क्या होगे किसकर यह तो कुछ और था और यह कुछ और बनेगा आप उसको भी सम्झा देखें उसमें क्या है एले इसको पहुच करके मूप कर लो क्या है देखार दो कि यहां से भूट आप देखो the momentum operator को मैंने कैसे सिखा था अब उसकर मत् Lazarus मापरेटर का डा टो माइनडर आई इसका मस्टा क्या था मद इसकर ப प्लस ज्यकेख ढ़इड्यक्स व् ada kexplie-क्यक्षण चाहर उस्प मेंलेगा होग के कोफिशन का स्कॉयर, जे के कोफिशन का स्कॉयर और के कोफिशन का स्कॉयर, सिंपल सी बात है, यानि अगर मैं, सिंपल सी बात है, देखो, जब मैंने पी का स्कॉयर किया, यहां पे देखो, जब मैंने पी का स्कॉयर किया, तो क्या किया, आई के कोफिशन का स्कॉयर किया, J के plus J के coefficient का square किया फिर plus K के coefficient का square किया यही तो किया तो यहाँ पर I के coefficient क्या दिख रहा है J का coefficient क्या दिख रहा है और K का coefficient क्या दिख रहा है उन सबका square करना तो क्या हो जागा है यहाँ पर I का coefficient है minus IH cross del by del X यह I का coefficient है इसका square plus J के coefficient के square minus ih cross del by del y का coefficient है इसका square plus k-capic coefficient के square minus ih cross del by del z तो इसके coefficient के square तो जब square करोगे तो p operator का square के मिलेगा minus h cross square del by del x del square by del x del square by del x square plus del square by del y square plus del square by del z square इसकर और इसी को मैंने कि लिखा था p operator का square equal to minus h cross square delta square ठीक है ठीक है तो total हम ने कितना क्याड़ चाल्पुलेट किया तो उसको एक बाद summarize कर दे तो इसको कौर्च कर दे उसको summarize कर दे मेटा दू तो अब तक हमने momentum operator की कितने form देखे हैं यहां पे तक है कि आपको एक बार याद आ जाए क्योंकि इन सब का यूज अभी हम commutation relation में करने वाले हैं इसलिए मैं चाहता हूं आप यह सब expression भूलो ना त्याने का मिला PX operator क्या हो जाएगा माइनस IH cross del by del X PY operator क्या हो जाएगा माइनस IH cross del by del Y और PZ operator क्या हो जाएगा माइनस IH cross del by del Z ठीक है आइस पराएसे और एक और हमने operator पढ़ा P operator क्या हो जाएगा माइनस IH cross gradient ठीक है और एक और momentum operator की square क्या हो जाएगा माइनस H cross square del square तो इतनी form है momentum operator की तो आई हो आपको यह सारी form समझ में आदे है ठीक है तो इसको पॉर्च करके नोग करनों में मिटाने की जबवत नहीं है सब्सक्राइब है थर्ड है हमारा कि विलाउसिती ओपरेटर कर दिश्यक्राइब विप विलाउसिती को हम कर दिश्यक्राइब वी एक्स आई कैप वी जे कैप प्लस वी जेट थे कैप इसका मिलदा हर एक component का एक यूनिक operator होगा अब उसे डिटनमाइन कैसे करेंगे इस पर सिभात है तो मैं आपको बता दूँ जैसे Px क्या होता है मास इंटू विलाउसिती का x component P y क्या होता है मास इंटू विलाउसिती का y component P z क्या होता है यही मोमेंटम प्लस आउस्टेका z component और मैं कहां कि विलाटि टेग्वेट्ट क astrology कि अधर मैं कहां की मुमेंट्म पॉपरेटर का स्वीर क्या सब्सक्राइए तो आप कोगे मास् सब्सक्राइब बिलाउसétais है कि अब यही फॉर्मलो के एक से हम हुल उसका उप्रेटर रहा हो सकते हैं इस एक्वेशन में हम vx निकाल सकते है vx इसक्वाइ जायेगा ठीएट्ड वाइं यहां से vy इक्वाइ एक्वाइ प्यy बाइं झाल यहां से vz क्वाइ व्यड़ यहां प्य स्कुरे बाइं एम इसको आई होपको समझ में आ रहा है तो विलोसिटी के ऑपरेटर कब बन जाएगा जब मैं दूसरे तरब का टांग अपरेटर से रिपेस कर से यानि विलोसिटी के एक्स कंपोनेंट का ऑपरेटर क्या बनेगा पी एक्स की वैलों हमें पहले से पता है तो क्या जाएगा माइनस आई एच क्रॉस वाई एम इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एच क्रॉस अपोन आई एम डल बाई डल एल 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 इसको ऐसे लिख सकते हैं हैं एच क्रॉस अपोन आ एम डल एल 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 जेल सकते हैं एच क्रॉस अपोन i m del y del z ठीक है ऐसी total velocity का operator क्या बन जाएगा v operator equal to minus i h cross delta by m h को और दूसरी जरा से लिख सकते हैं तो यह लिख सकते है h cross upon i m delta यह gradient ऐसी velocity का square operator क्या हो जाएगा v operator का square is equal to minus h cross square delta square upon m अब इसका तो 80x question है ठीक है तो हम क्या कर रहे हैं just जो momentum के component है यह जो momentum total momentum है उनको उनके operator से replace कर देंगे तो इस तरह से velocity operator मिल जाएगा इसको pause करके note कर लो रमिटारो अब बात करते हैं kinetic energy अब बात करते हैं kinetic energy कैसी होती है classical physics में उसे अगर हम T से दिखाते हैं kinetic energy को तो यह होता हाफ mv square आप यहां से बनाने की कोशिस कर लो या आप ऐसा करो उपर नीचे m का multiply कर दो यह हो जागा m square v square upon 2m उपर m का multiply किया तो m square हो गया v square पहले से था 2 नीचे था और एक पर multiply होगा तो 2m तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं P square upon 2m formula कुछ ऐसा है चाहे आप ऐसा यूज करना हो चाहे है ऐसा यूज करना हो clear होगे बात अब important बात क्या है कि kinetic energy operator particle के motion पर डिखेंड करता है for example particle moving in x axis तो यह क्या हो जागा T equal to हो जाएगा half m vx square यह इसको हम लिख सकते है P square by 2m अब अगर vx यह अब अगर मैं इसका operator calculate करूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा vx को उसके operator से replace करना पड़ेगा यह momentum को उसके operator से replace करना होगा दोने को operator हम जानते है vx का operator क्या होता है minus i x cross by m del by del x होता है और px का operator क्या होता है minus i x cross del by del x यह होता है तो मैं कोई सब्सक्राइटर use करूँ यह अब तो t का expression क्या हो जाएगा आप जो भी अच्छा लगे वो आप use कर सकते हैं तो expression हो जाएगा अगेन मैं बता दू minus i का square भी minus 1 ही होता है तो इसका use करेंगे तो यह बन जाएगा minus x cross square upon 2m del by del x del square by del x square सबज में आ रहे है आपको सिर्फू क्या करना है इस operator का square करना है या इस operator का square करना है और इस expression में लग रहा है तो यह क्योंकि operator इक्ष्परेटर का expression है तो t यानि kinetic energy के x component का operator कुछ ऐसा है यानि for example कहने का मजब क्या हो जाएगा particle अगर x direction में move कर रहा है तो kinetic energy operator का expression कुछ ऐसा ठीक है अगे particle moving in y axis अगर particle y axis में move कर रहा है तो kinetic energy क्या हो जाएगी half mv y square या इसको आप sorry यहाँ पर p x लिखना भूल जाएगा जलती लोगा हो ठीक है आई होप आपको समय में आगे होना ठीक है तो कहने का मतलब क्या है क्योंकि मुझे तो पताई है na कि p x क्या होता है p x equal to m v x होता है अभी मैंने बताएगा ऐसी py क्या होता है m v y ऐसी p z m v z होता है ठीक है तो यह क्या ज़गा py square upon 2 n अगर मैं velocity को उसके operator से या momentum को उसके operator से replace कर दूँ तो kinetic energy in y direction का operator क्या होने आगा minus h cross square upon 2m del square by del y square ये kinetic energy का दूसरा पार्टिकल अब next कीज ले लेते हैं अगर हमारा पार्टिकल पार्टिकल मुविंग इन जे डेक्सिस अगर पार्टिकल जे डेक्सिस का लॉंग कर रहा है तो kinetic energy क्या हो जाएगी हो जाएगा minus h cross square upon 2m del square upon del z square अब इंपोर्टिकल बात क्या है कि पार्टिकल किसी भी डेक्सिन में मूव करका ज़रूरी तो नहीं आगो x direction में मूव करे या y direction में मूव करे या z direction में मूव करें इस पार्टिकल इस मूवीन इन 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 अदर डेक्शन अदर डेक्शन तो इस ते expression क्या जाएगा T होगा kinetic energy क्या जाएगी हाफ m d square या p square by 2m यहां पर जो वेलोसिटी आप टोटल वेलोसिटी है और जो यहां मेमेंटम है वो टोटल मोमेंटम है और टोटल मोमेंटम को मैंने पहले ही बताया था यहां लिख देते हैं P equal to होता है minus IH cross delta या जो V होता है वो V क्या होता है minus IH cat by M delta इसकर ऐसे बताया था इसकर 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 बताया था पुज़ साथी expression गुज़ का सकते हो तो total kinetic energy का operator क्या होताएगा minus H cross square delta square upon U आई होब आपको ये kinetic energy operator समझ में आदिया होता ठीक है तो आप को क्या करना है कोई operator रणाने के आपको करना जा है पहले उसका classical form देख लो classical form में क्या करना है आपको उस valuable को उसके operator से रिप्लेस करना जैसे यहाँ velocity है तो velocity के operator से रिप्लेस कर दो velocity को और अगर यहाँ momentum है तो momentum को उसके operator से रिप्लेस कर दो तो आपको उस physical quantity की operator form मिल जाएगी जैसे यहाँ kinetic energy की operator form ने कर देख लेती है तो इसको पहुच करके नोगतलों में मिटा रहे हूँ एफ और बाद kinetic energy operator में आप समझ लो कि जो हमारा kinetic energy होती है वो एक scalar quantity होती है तो जो total kinetic energy होती है kinetic energy along x axis plus kinetic energy along y axis plus kinetic energy along z axis का simple sum होगा कहने का मतलब अगर मैं जो total kinetic energy operator को calculate करना है तो मुझे kinetic energy operator का x form kinetic energy operator का y form and kinetic energy operator की z form को simply add कर देना because kinetic energy scalar quantity इसलिए vector की तरह हमें इसे add करना नहीं है तो क्या हो जाएगा हमारा kinetic energy operator इन तीनों के सम से भी मिल जागा तो तीन तीनों का सम क्या हो जाएगा minus h cross square upon 2m del square by del x square plus del square by del y square plus del square by del z square और मैंने बताया था कि इसको हम delta square लिखते हैं तो हमारा kinetic energy operator क्या हो जाता है minus h cross square delta square upon 2m तो चाहिए आप किसी method से operator बनाने की कोशिश करो अगर आप तरीका सही यूज करें तो operator से में बनेगा चाहिए आप कोई से भी मैं चाहिए इसको पहुंच करके मोट करो लो में मीटा अब बात करते हैं तोटल इनर्जी operator जिसको हम quantum mechanics में Hamiltonian operator भी मोटते हैं ठीक है तो यह operator लिए system to system vary कर सकता है for example अगर मैं one dimensional system की बात करूँ one dimensional system की बात करूँ तो one dimensional system के लिए जो total energy होती है for example उससे अगर मैं E से लिखा हूँ तो यह total energy होती है उसकी kinetic energy plus potential energy की इतना तो हमें पता ही है यह क्या represent कर रहा है मैं पहले लिख देता हूँ जिन मिटा दूँगा यह represent कर रहा है total energy और यहाँ पर T क्या represent कर रहा है kinetic energy kinetic energy और जो यह V represent कर रहा है यह होता है potential energy potential energy clear होई बात और हम बन dimensional system की बात कर रहा है तो बन dimensional system में जो total energy होगी उसका expression classical ही क्या होगा वो देख लो एक बार तो यह होगा Px square upon 2m जो kinetic energy होगी वो पूरी की पूरी x direction में होगी in fact जो potential energy होगी वो भी function of x ही होगा only x ही होगा for example मैं बात कर दो harmonic oscillator harmonic oscillator harmonic oscillator की one dimensional case में जो potential energy होती है वो होती है half k x square तो यहां पर हमें दीख रहा है कि जो potential energy है वो function of जो यह potential energy है वो क्या है function of x है और जो यह है k है यह है force constant क्लियर होगी बात तो आई होगा आपको समझ्या आगे होगा अगर one dimensional system हो for example ऐसा spring spring mass system है इस तो इस spring mass system है तो इस spring mass system के लिए यह spring mass system क्याता है एक one dimensional system है ठीक है क्योंकि इसका motion x direction में ही restricted है तो उस case में इसके पास जो kinetic energy होगी वो भी x direction की होगी और जो potential energy होगी वो भी x direction का ही होगा clear होगी बात तो क्योंकि यह तो classical expression है total energy का जब system हमारा one dimension में exist कर रहा है तो इसका operator क्यों हो जाएगा operator को हम यहाँ e से नहीं दिखाएगे अगर जब operator को यहाँ पर हम x दिखाएगे याद रखना ऐसा क्यों किया क्योंकि यह जो expression था classical यह Hamiltonian ने बताया था है Hamilton एक साइंटिस्ट एक writer, physics के साइंटिस्ट है साइंटिस्ट क्या थे साइंटिस्टी रहा है मतलब उन्होंने कई सारे किताबे लिखी है तो उन्होंने यह बताया था कि एक classical system की total energy होती है kinetic energy plus potential energy होती है ठीक है तो उन्हीं के नाम पे total energy के operator को से दिखाते हैं इसलिए से Hamilton operator, Hamiltonian operator बूलते हैं आई होगो आपको समय आ रहा होगा तो इसी operator को हम क्या बूलते हैं Hamiltonian operator और यह बता क्या रहा है obvious की बात है क्योंकि energy को इस operator से replace क्या यानि यह system की total energy बता रहा है clear होगी बत अब अगर यह operator है तो मुझे क्या करना है यहां पर जो भी quantities है उनको उनके operator से replace करना है तो PX momentum के X component का operator क्या था PX का operator क्या था minus IH cross del by del X यह था इसका square करना है तो क्या बजाएगा minus H cross square upon 2M del square by del x square अब क्योंकि potential energy function of X तो मैंने पहले ही बताया था operator की definition starting में ही लिखाई थी तो starting में मैंने बताया था कि operator एक function भी हो सकता है तो इसका मतलब जो यह potential energy है यह हमेशा function of variable ही होती है तो इसका मतलब यह एक quantum mechanics में operator ही है इसमें कोई change करने की जरुवत नहीं है यह जैसा function है वैसी उठाके रख देना है हमें कहले का मतलब है क्योंकि यहां पे X दिख रहा है तो यह क्या है X position operator का square नहीं है तो इसका मतलब जो भी हमारा potential energy का expression होगा वो पूरा का पूरा operator ही होगा तो उसको edge रख देना है क्योंकि वहां पे position जो position के variable होंगे वो as a operator behave करेंगे तो इस तरह का है Hamiltonian operator for one dimensional system यह एक्स तो यह क्या है this is this is Hamiltonian operator for for one dimensional system ठीक है तो इसको pause करके note कर लो ठीक है मैं मिटा दू तो यहां में मैं ऐसा करता हूँ इसको मिटा के direct one dimension का Hamiltonian operator लिख रेता हूँ total energy operator क्या हो जाएगा for one dimension minus h cross square upon 2m partial square by partial x square plus vx ठीक है यहां पे जितने भी variable होंगे वो operator के तरह behave करेंगे potential energy में जितने भी position के variable होंगे जाए उपकर square हो जाए variable हो तो वो एज़र operator गिएप करेंगे इससे potential energy operator गोगे जाए और operator को मैं capsule रिखाता हूँ तो यह रखी one dimensional physical system के लिए है Hamiltonian operator ठीक है इसको note कर लो अब ऐसी हम two dimensional or three dimensional system के लिए भी बना सकते है Hamiltonian operator तो same thing है कि two dimensional system के लिए Hamiltonian operator to the system क्या हो जाएगा H operator हो जाएगा मैं पहले energy दिखा देता हूँ two dimensional system के लिए classical form of energy क्या होगी kinetic energy हो जाएगी px square upon 2m plus py square upon 2m plus जो function होगा potential energy होगी xy variable की होगी यानि two dimensional variable की होगी potential energy तो हमें क्या करना है momentum के component को उपरेटर से जाएगा minus x cross square upon 2m recommend del square by del x square plus del square by del y square plus v function of x and y to p to to जाएग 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 del square by del z square जाएग plus function potential energy function of x y and z जाएग यह आपना Hamiltonian operator में three dimensional होगी clear होगी बत ठीक है two dimensional क्या हो गया यह हो गया ठीक है अच्छा एक बार बताओ इसको मैंने delta square से represent करना सिखा है आप लोगों को तो three dimensional system Hamiltonian operator को shortcut में हम क्या लिख सकते है minus h cross square upon two m delta square plus v function of x y and z तो यह एक shortcut form होगी three dimensional Hamiltonian operator की ठीक है जब एक बात और मैं यहाँ पर बता तो ही है clear कर दूँ कि आप जरूरी नहीं कि operator को उनकी form पहेंची दिखो आप ऐसा करो कि उस variable जो quantity है उसके उपर आप लगा दोगे तो यह already operator रहेंगा ऐसा हम quantum mechanics में for example यहाँ पर आप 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 अगर आप मोमेंटम के समझके ही इस question को solve किया है ठीक है तो इसको पॉर्च करके नोग कलो में मिटा अब बात करते हैं quantum mechanics पर energy operator कैसा होता है तो अगेर मैं आपको बता दू कि energy operator का expression कहां से आया इसके उपर मैंने already video डाल दिया है YouTube पे तो आप मेरे channel पर search कर सकते हो energy operator and momentum operator इस नाम से मैंने video डाला उसमें आपको पता चल जाएगा कि energy operator का expression quantum mechanics पर कैसे आया system operator की बात करेंगे for example energy operator अभी आप किस्ते पहले आपने total energy operator को define किया था तो total energy operator energy operator में क्या तरख है पहले उसको समझ लो जो total energy operator है total energy operator है वह कहां काम करता है total energy operator quantum mechanics में सिर्फ उसी system के लिए काम करता है जहां पे energy time पे depend नहीं करता है for example it apply apply those system in which in which energy of system does not not depend upon time important बात है काफी important बात है अगर अगर आप operators फोली पाड़र होते हैं total energy operator जिसको हम है Hamiltonian operator भी बोलते हैं Hamiltonian operator सिर्फ quarter mechanics में उनी system के लिए अप्लाइ होते हैं जिस्टम की energy time पे डिपेंड नहीं करती है यानि energy of system does not depend upon बट ये ऐसे system जिनकी energy time पे डिपेंड करती हो उनके लिए ये operator नहीं बना उनके लिए अलग से हमने energy operator इंट्ड्यूस किया है तो कहने का मंदब है जो energy operator है वो किसके लिए it applied those physical system in which in which in which energy of system depend upon time आई वोप आपको ये बात समझने आदे है यानि में लाइन क्या है energy operator कहां पे काम तरहेगा quantum mechanics में जहां पे energy of system depend upon time और Hamiltonian operator कहां काम करेगा जहां पे energy of system does not depend upon time आई वोप आपको ये समझना आगे होगा अब बात कर लेते हैं energy operator हो साट है तो सिंपल सी वाद है energy operator को हम e cap से दिखाते हैं और इसका expression होता i h cross del by del अब ये expression quantum mechanics में energy operator का ये expression कहां से इसके ओपर मैंने already video डाल दिया है वो वीडियो है उसका नाम मैंने दिया था energy operator and momentum operator तो उसमें आपको clearly ये समझ में आ जाएगा कि कैसे energy operator की ये form आई है तो इसको पॉच्छ करके नोग करो मैं मिटा रहा हूं अब आप करते हैं quarter mechanics पे angular momentum operator कैसे होते है या उनका expression कैसा होता है तो पहले classically समझ लेता है क्लासिकल ही जब हमें expression पता होता है तो हमें उसके operator form को लिखने के लिए उसके variable को operator से replace करना होता है आपको मैं बता दूँ कि जो angular momentum होता है उसका classical formula होता r cross total momentum यानि position into momentum यह क्या है cross product है vector log यहां पे लग रहा है और यह cross product है इसको कैसे हम समझ सकते है यहां पे मैं आपको बता दूँ जो r है जो यहां पे r है वो r क्या है इसका मतलब है x i cap y j cap plus z k cap और जो यहां पे p यूज क्या है वो क्या है momentum p क्या है p x i cap plus py j cap plus p z k cap आपको समझने आ रहा है तो कहने का मतलब है जो angular momentum है तो यहां पे क्या है यह angular momentum है angular momentum यह position है और यह momentum है क्लियर हो गएगा ठीक है तो क्लासिकली जो अगर वो वेक्सर quantity है तो उसका एक x component होगा एक y component होगा और एक z component होगा इसका मतलब angular momentum operator के आधा कर्ण जेट जितना आफते थह सी्हा इनको के सदे क्यामने के लिए पहले इसका प्रॉस प्रॉडक्ट निकालना होगा इसका प्रॉस प्रॉडक्ट यहां कैसे निकलेगा यहां आई-कैप जे-कैप के-कैप और क्या लिख सकते हैं एक्स वाई जेट और यह पार्शल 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 एक्स कि पी जादे दिल्दी पर हूँ क्या मैं थिक है मोमेंटम के कंपोनेंट यानिक पी एक्स पी-वाई-पीज इसको कैल्कुलेट करना आप जामते होगे मैं यह कैल्कुलेट करके बता दूँ आई-कैप का कोफिजन क्या होगा वाई-पी-जेड माइनस जेड पी-वाई याद रखना हमेशा ऊपर की चीज़े पहले लिखोगे और नीचे की चीज़े बाद में लिखोगे जब भी मल्कि ठीक है फिर के कैप का कोफिजन क्या होगा एकस पी-वाई-पी-वाई-पी-एकस ठीक है यह होगा तो कहने का मतलब है मुझे अगर तुम इस एक्वेशन को इस एक्वेशन से कंपेर करोगे आज तो आपको और लेश भी पता चला ल्यक आजए भी पता चला थे सिस्टमेटिक में लिखने की कोशिस करते हैं तो मैं यहां मिटादू क्या मिठागी उपर की चीज़े में इठा देके ठीक है तो कहने का मतलब क्या है मुझे angular momentum के x component, y component और z component का पसर चल गया है जैसे for example x component क्या है lx क्या है y p z minus z p y ठीक है एसी l y component क्या है मैं इस minus का अंदर multiply दा दे रहा हूँ यह है z p x minus x p z और lz क्या हो जाएगा x p y compare करके आप देख लो x p y minus y p x clear हो गएगा अब हमें लिए पता है कि y पहले के operator हो सकता है quantum mechanics में लेकिन p z का हमें पहले से operator पता है lc z operator quantum mechanics में है और p y का operator हमें पता है कहने का मजलत है x cap y cap z cap पहले से operator है यानि variable पहले से operator है in fact in fact p x हमें पता है minus i h cross del by del x p y भी पता है minus i h cross del by del y और p z भी मुझे पता है minus i h cross del by del z तो क्या मैं इनके operator की form calculate कर सकता हूँ obviously बात है मैं calculate कर सकता हूँ तो इसको पॉच्च करके note कर लो मैं मिटावाने मुझे इसे ठीक है तो इसे कहने का मतलब क्या है कि simply मुझे क्या करना है इनमें इनके operator की expression put कर देना है तो l x का operator क्या हो जाएगा minus i h cross y del by del z minus z del by del y यह angular momentum operator का x component हो जाएगा ऐसी ly क्या हो जाएगा minus i h cross क्या हो जाएगा z del by del x minus x del by del z यह angular momentum operator का y component ऐसी angular momentum का z component क्या हो जाएगा minus i x cross क्या हो जाएगा x del by del y minus y del by del x इस करें हम angular momentum के operator के component calculate कर सकते हैं तुमिज आगे आपको उस्वाय पर जाएग को जाएगा आपके श्वाया हो आपके रौढ़े आएगा आपकी यहीं हो जाएगा Talk describing truth क्लिए सब्सक्राइब करूंगा तो मैं मैं इन ही मैं यह उप्रेटर हैं इसलिए पर ने अगर को प्रेटर को रखना जरूरी नहीं है इसलिए इस लिए करेंगा जब कोबिटेशन रिलेशन सॉल्व कराऊंगा तो एंजेट डी ओपरेटर एकस बी ओपरेटर पी ओपरेटर और पीएकस बीओपरेटर आपको समझ्झे आ रहा होगा तो इसको पांच करके नोट करो दो मेटा रहा है करेंगे अब क्योंकि हम जान से हैं कि यह जो भी ओपरेटर में अभी यह पर उनके एकस कर संद्रों करा हैं यह एंगूलर मोमेंटम और परेटर के कंपोनेंट्स है फट ऑपरेटर का एक्स्प्रेशन ज्या होगा वह भी तो जाना ज़रूरी है तो सिंपल जी बात है कि हमें ऑपरेटर कहने का मलब है पहले हमें क्लासिकलि पता है कि पletrek्रभ औंट वोट ya Yo давно टुन है यानी ऊसका एक्सकंपोनेंट भी होगा उसका वाइजक्पोनेंट भी होगा और वाक्न कंपोनेंट भी होगा तो में पता है तो महें आप लेंगे अगे लिखक कर दोपारती है यह उसके ओपर को मिटेशन रिलेशन से पूछी जाती है जा जाए इसले इसका यह एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर की स्कुराइड कि फोर्म कैसी होगी फ़्ांटर मेकनिक्स में वह देख रहेते हैं तो यह और बिटर लेंगुलनम ओवंटम उस्कार क्या हो जाएगा आई किल स्कॉर्रे ल भीकर स्कॉरल हम सब की फॉनगा याद ब्लॉटर में जानती फॉर स्टार्श का आग ऐमें audio आधी और मैं Wow करके दिखाने वाला नहीं है जितनी जरुवत पड़ेगी वह एक्सक्राइब कर लेकिन डिरेक्ट ली में इसको एंजर ओपरेटर कर सकता हूं तो यह क्या होगी एक ओपरेटर फोंगों तो मैं आपसे बस यही सजेक्स करूंगा कि जब भी आप कॉमेटेशन और यह को ही यूज करते में इस वीडियो में इतना याद रखना यह वूजपुल नहीं है लेकिन कभी-कभी एक्जाम में डिरेक्ट ली आपसे पूछेगा कि लेक्स का एक्स्क्रेशन क्या होगा तब उस उस चेस में यह काफी जूश्फुल पॉजाती है ठीक है अधर्वा यह है काटीजन कोडिनेट सिस्टम में यह जितने भी एक्स्टर में और कराएं है यह एजन का硬ल एगे जिसन अब तक मैंने करा है मैं यह एक्स्प्रेशन गोल दूठ रिए यह सब गी में nail धिक रहाrukा है वो कर आदिक हूं कोनी शिस्टम के लिए अप्लाइग के जा दे जिस्टेए जिनको हम कार्टिजन कोडिनेग्स सिस्टम में एक हें फो darnब क्या हो अगयर पोलर कोडिर ईंग करूं कहने का मतलब क्या है कि जब मेरा x क्तव है र साइन टीटा लाओ सिंग कॉस आईнок hen वाई क्या हो जाए आर आर साइन थीटा साइन फाई हो जाए और जेट क्या हो जाए आर कॉस थीटा हो जाए तो इस टाइप के फॉर्मेट को हम कहते हैं इस फैरिकल पोलर को ओर दिनेट निस्स्टम के जनले कौन्टा मेकेनिक्स में एंगुला मोमेंटम ऑपरेटर की स्पेरिकल को पोलर कोडिनेट इस प्रॉडड पोलर कोडिनेट फॉर्म ही पूछी आती है अगर कभी जर्वत पढ़ रही तो तो उसकी ऑपरेटर फॉम कैसे ल लोग इसको पहुंच करके आप नोट करना चाहां तो नोट करना है तो अगर बाइदवी कॉंपडीशन में कभी-कभी ऐसा नहीं कि हमेशा अग्यूलर मोमेंटम ओपरेंटर की पोलर कोर्डिनेट फोर्म भी पूछी जा सकते हैं वहीं इंपोर्टेंट है विकोर जब भी आप हैडोजन एक्टम की प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो या कोई थ्री डाइमेशनल स्ट्रक्ट्ट्टर की बात करते हो जैसे इसकैटरिंग इसकैटरिमेंट की बाग करते हैं तो उसमें हम पोलर कोर्डिनेट सिस्टम का ही रूज करते हैं उसकी कैलकुलेशन करने के लिए जो एंगुलर मोमेंटम ओपरेंटर का एक्स कंपोनेंट है उसका फॉम्ला क्यों लाता है जो सिंपल फॉम्ला वो यहीं है वाई एल एक्स है इकवल टुवाई यहीं है जब इसमें एक्स के जगह जो जो एक्स के वेरीःबल है उसके जगह यूउध करें एक्सकंगला और साइनटीटा-पास पम उजकने करनें तो जो इन operator की equation होगी वो spherical coordinate coordinate में transform हो जाएगी यह इतना simple method नहीं है simple method होता तो मैं ज़रूर उसको solve कराता यह दो तीन पन्नों का method है जिसको solve करने के बाद यह equation आप गेल कर लोगे तो shortcut में इसलिए मैंने इसे लिख दिया है एक्जाम में प्रूफ करने के लिए कभी नहीं आएगा एक्जाम में अगर आप यह सोच रहे हो कि कैसे कार्टीजन कोडिने सिस्टम से स्पेरिकल पॉलर कोडिने सिस्टम में momentum operator या angular momentum operator को convert करें तो यह ऐसा question exam में पूछा ही नहीं जाएगा इसलिए मैंने यह directly लिखवा दिया है तो क्या है expression में पढ़के सुना देखा हूँ तक ही कोई mistake ना होजा lx equal to ypz minus zpy equal to minus ihcat sin 5 del by del theta plus cos theta cos 5 del upon del 5 ly operator का expression है zpx minus xpz equal to minus ihcat minus cos 5 del by del theta plus cot theta sin 5 del by del 5 और lz operator का expression क्या हो जाएगा xpy minus ypx equal to minus ihcat del by del 5 actually हम polar coordinate system का use सिर्फ इसी operator को calculate करने के लिए यूज करते हैं क्यों important हो जाता है क्योंकि यहाँ पे lz का expression काफी छोटा है और इतना छोटा expression होने के वजए से इस operator की health से आइगन value and आइगन function को बड़े आराम से calculate कर देते हैं ज़रूर नहीं कि हम x, lz और ly operator का use करें सारा काम हमारा lz operator कर देता है तो हमें x, ly को पढ़ने की ज़़ोती नहीं पढ़ती ठीक है तो इसी लिए हम quantum mechanics में angular momentum operator को spherical polar coordinate form में use करते हैं क्योंकि lz operator की form काफी simple हो जाती है simple होने के वेज़े से हम इसके आइगन value and आइगन function को बड़े आराम से calculate कर पाते हैं और रिजल्ट हमें बहुत जली जली मिल जाते हैं अगर हम इस lengthy जो partition coordinate system का अगर हम expression नहीं के तो वह काफी complicated था काफी lengthy था उसके लिए आइगन value and आइगन function को calculate करना काफी tough होता है लेकिन इसके लिए काफी easy होता है इसी लिए हम angular momentum operator की spherical polar coordinate form का ही quantum mechanics में use करते हैं और next है angular momentum operator की square का expression क्या हो जाएगा तो वह L square equal to L x square plus L y square plus L z square equal to minus h cross square 1 upon sin theta del by del theta bracket means sin theta del by del theta bracket close plus 1 upon sin square into del square by del phi square यह आपका angular momentum operator की square पी form रहे है तो इसको आप पहुच करते हैं नोट कर लो exam में अगर आता है तो यह operator form काफी important है ठीक है अगर spherical polar coordinate में angular momentum का operator की form अगर पूछते हैं तो यह form important है otherwise आप orbital angular momentum operator की यही expression यूज कर सकते हो किसी भी mathematical या किसी भी quantum mechanical problem को solve करने के ठीक है अई हो आपको समझ में आ जो नहीं समझ में आया तो अभी जब हम commutator commutation relationship solve करेंगे operator की तो आपको समझ में आ जाएगा क्यों मैं इसके जोड़ दे रहा हूं कि आप यह वाली form ज्यादा यूज करो इनको तो जस्ट मैंने समझाने के लिए बताए इसको पॉच्छ करके नोट कर लो आप बात करते हैं लेडर ऑपरेटर की यह लेडर ऑपरेटर के होते हैं बड़ यहां पे हम एंगुलर मोमेंटम के लेडर ऑपरेटर की बात करेंगे ठीक है तो लेडर ऑपरेटर एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर की फॉर्म में दो टाइप के होते हैं एक एल प्लस होता है जिसके हम एल एक्स प्लस आई एल वाई की फॉर्म में लिखते हैं यहां एल एक्स और एल वाई ऑपरेटर फॉर्म में है तो यह ओब्यसली ऑपरेट है तो तो एक लेड़र भी टोर poorer एक टोली है और दूसरा लेड़र और माइनस होता है करी कैसा होता है lx माइनस एम य और उपरेटर की यह सब्सक्राइब करने जाए कगी क्वूंटीशन मे लेडर ऑपरेटर काभी-अंपोर्टर्ण रोल है क्योंकि competition exam या university के exam में ladder operator के उपर भी other quantity की competition relation उच्छी चाहती है और वो हम problem अभी solve कराएं ठीक है तो यह दोनों important form है ladder operator की इसको आप पॉच्छ करके नोग कर लो मैं मिचारो तो आप finally जितने भी important operators quantum mechanics के अंदर मैंने अब तक समझाएं उनके expression का एक बार revision कर लेते हैं क्यों कर लेते हैं सारे जो important operators हैं उनके expression का revision करना क्यों important है क्योंकि जब मैं इस वीडियो के आगे जब commutation relation पढ़ाऊंगा तो commutation relation को drive करने के लिए हमें उन operators के expression की ज़र्वत पढ़ेगी अगर मुझे operator के expression याद नहीं होंगे क्योंकि expression थे कैसे तो मैं उनकी commutation relation को drive भी नहीं कर पाऊंगा तो जो भी हम commutation relation के question solve कराएंगे उन question को solve करने के लिए सबसे important सीजी ही हो जाती है कि हमें पहले operators की operators के expression याद होने चाहिए तो इक बाद religion कर लेते हैं उसके बाद पिर commutation relation की problem को भी सौन करना शुरू करेंगे तो पहला operator मैंने आपको बताया था वो था position operator पोजीशन ऑपरेटर पोजीशन ऑपरेटर पोजीशन ऑपरेटर में मैंने क्या क्या बताया था अगर Cartesian coordinate system का यूज कर रहे है तो X cap Y cap Z cap हमारे पोजीशन ऑपरेटर होगे अगर spherical polar coordinate system का यूज कर रहे हैं हम quantum mechanics में तो R cap हमारा पोजीशन ऑपरेटर होगे फिर उसके बाद मैंने बताया था momentum operator के बार में momentum operator में मैंने बताया थे पहले होगे component की operator PX operator का expression था minus IH cross del Y del X फिर momentum operator के Y component का expression था minus IH cross del Y del Y फिर momentum operator की Z component का operator form था minus IH cross del Y del Z ऐसी लिफा है था फिर मैंने यह बताया था कि total momentum operator कैसा होता है उसका expression होता है minus IH cross delta या gradient फिर उसके बाद मैंने यह भी बताया था कि जो हमारा total momentum operator का square होता है उसको हम ऐसे भी लिख सकते है PX operator का square plus PY operator का square plus PZ operator का square is equal to इसका जो final expression था minus H cross square delta square अगर यह आपको पता है तो बागी operator को आप थर्ड operator क्या बताया था आप विलोसिटी ओपरेटर तो विलोसिटी ओपरेटर में बताया था कि momentum P equal to MV होता है तो V operator बनाने के लिए momentum operator को मास से डिवाइड करना है बस तो velocity operator का X component क्या होगा minus IH cross YM del Y del X बस PX operator के नीचे M से डिवाइड कर देना है velocity operator बन जाएगा ऐसी velocity operator का Y component क्या हो जाएगा minus IH cross YM del Y del Y और velocity operator के Z component के expression हो जाएगा minus IH cross YM del Y del Z ठीक है ऐसी हम total velocity operator का expression मना सकते है minus IH cross delta YM ऐसी हम क्या कर सकते है velocity operator के square का expression मना सकते है और यह हो सकता है P operator का square by M square ऐसा क्यों कर रहा है मैंने क्योंकि देखो P square क्या हो जाएगा M square V square तो V square operator की form में क्या हो जाएगा P square by M square तो मैंने इस formula में सबको operator से replace कर दिया momentum operator का expression आपको पता है तो यह final expression क्या हो जाएगा minus H cross square delta square by M square तो आपको समझ में आ गया हो जो next operator था वो था kinetic energy operator ठीक है हाँ kinetic energy operator अब मैं उनकी जो form थी वो नहीं लिखूँगा बस उनको operator form में express कर दूँगा कहने का मतला अभी समझ जोगे kinetic energy operator को मैंने T cap से दिखाय था और इसकी value करें बताए थी P operator का square upon 2 M होती है क्लिए होगी बाद यह इसको ऐसे लिख सकते हो 1 upon 2 M P X operator का square P Y operator का square P Z operator का square काफी है अब क्योंकि मुझे सब की value पता है तो मैं operator की form बनाने में time लगा होगा ही नहीं यह हो जाएगा minus X cross square delta square upon 2 M अगर kinetic energy operator X direction में होगा तो P Y P Z 0 हो जाएगा Y direction में होगा तो P X P Z 0 हो जाएगा और Z direction में होगा तो P X P Y 0 हो जाएगा M total energy operator जिसको हम Hamiltonian operator बोलते थे तो X से दिखाते थे और जो Hamiltonian operator होता है तो kinetic energy plus potential energy का sum होता है तो kinetic energy operator plus potential energy operator को हमने इस operator equation से replace कर लिया आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो जाएग kinetic energy का operator पहला है इसमुझे पता है ठीक है या तो इसका ऐसे expression लिख सकते हो पी ओपरेटर का स्क्वाइर अप्वान टू एम प्लस वी ओपरेटर कि और पी ओपरेटर स्क्वाइर का expression हमें हर तरह से पता है अब जहां एक्स डिरेक्शन की बात होगी तो मोमेंटम सिर्फ डेरेक्शन और और यहां प्यू एक्स डारगा Nahe क्या है कि अगर मैंटर्टनिएलęt एक्स डआरीक्शन अगर हमारा सिस्ट्पमाध है तो हैं मेंटर्ण का सिर्फ गर्ण刑श सिस्टम के लिए तो मुमेंटम के दो कंपोनेंट हुँगे दोनों आएंगे और ऐसी पोटेंशिएल एैनर्जी भी X और Y दुनों का function होगी और जब Hamiltonian operator 3-Dimension system के लिए लिखेंगे तो momentum के तीनों component होगे PX, PY, PZ और ऐसी जो हमारा potential energy का function है वो भी XYZ तीनों पे depend करेगा इस तरह से हम total energy को 1-Dimension में, 2-Dimension में, 3-Dimension में या Hamiltonian operator को 1-Dimension में, 2-Dimension में, 3-Dimension में लिख सकते हैं, यह किस पर depend करेगा यह आप कौन सा expression लिउज करते हैं ठीक है, total energy के बाद मैंने बताया था एक energy operator energy operator ठीक है energy operator का expression को मैंने e cap से दिखाया था और यह था minus, sorry minus नहीं i h cat i h cat del by del t ठीक है, यह energy operator हो गया फिर उसके बाद मैंने साथ में क्या बताया था angular momentum operator angular momentum operator तो बहुत आथा नहीं, इसको यहाँ रखना है देखो, cycle में चलता है आपको बस यह cycle x के बाद y आना चाहिए y के बाद z आना चाहिए बस यही यहाँ रखना है ठीक है, तो मैं आप इसके notation मना हूँ तो क्या हो जाएगा फर एक्जामपल, angular momentum का x component का operator क्या हो जाएगा यहाँ x है तो आपको y p z minus z p y समझे कैसे करना है ऐसी ly है तो y के बाद क्या आता है, z आता है तो यहाँ से starting में करना है z p x minus x p z i hope आपको समझे का आप, ऐसी angular momentum का z component हो उसका operator l z क्या हो जाए, z के बाद क्या आता है, x तो यह हो जाएगा, x p y minus y p x इन सबको operator से replace करना है ठीक है, cap लगा रहा हूँ, इसका मतला है यह पहले से operator की form में है क्योंकि सबके operator पहले से मुझे पता है, चाहँ वो x का y और या z हो, या p x, p y, p z हो सबके operator expression मेंने load कर रखे है अब आता है, total angular momentum operator जिसको मैं l square से represent करता हूँ इसका operator form क्या हो जाएगा तो l के, l के ओपर capita square, is equal to किसका हो जाएगा, l x capita square, plus ly capita square, plus l z capita square इस तरह से हमें ये तीन angular momentum operator की form याद रखने है l x, ly, l z, plus l square की operator form ठीक है, इसके बाद जो विए लास्ट operator आपको बताया था, वो था ladder operator, ठीक है, case number ladder operator तो ladder operator कैसे थे, एक l plus था जिसकी value थी, l x plus i l y, और दूसा था l minus equal to l x minus i l y इस तरह से हमें इतने operator की form याद रखने है इनके उपर cap लगा देना, ठीक है क्योंकि यह सब क्या है, operator है यह सब क्या है, operator है ठीक है, क्योंकि जब मैं इनकी commentation relation drive करूँगा, तो यह सब operator की form आपको याद होजे, अगर याद होगी तभी आपको वो numerical या question समझ में आएंगे, ठीक है तो इसको pause करते हैं, रोग कलो, मैं मिटा रहाएं तो अब बात कर लेते हैं, इस वीडियो की second part की, जिसको मैंने नाम दिया था commutation relation between operators तो सबसे पहले यह समझ लेते हैं कि commutation relation क्या होती है quantum mechanics में, उसको represent कैसे करते हैं तो for example में पास दो operator है, एक A operator है और एक D operator है ठीक है, तो इन दोनों operator की जो commutation relation होगी हूँ, उसको quantum mechanics में square bracket A, B से represent कर दो ठीक है, जैनि इसको हम क्या कहेंगे commutation relation between A operator and B operator ठीक है, यह तो commutation relation की notation होगी, अब इसका meaning क्या होता है, quantum mechanics में ठीक हो, square bracket के अंदर A, B का मतलब होता है, A, B का operation माइनस B, A का operation ठीक है, आप आप बोलोगे की operation हो कहा रहा है, ठीक हो, operation करने के लिए हमें कहा करना पड़ेगा जैसे for example, A, B, square bracket के अंदर, यह operation कर रहा है, sty wave function पे, तो इसका मतलब क्या होगा, पहले मुझे A, B का product को sty के उपर operate करना पड़ेगा, और फिर minus B, A के product को sty के उपर operate करना पड़ेगा, इसका यह मतलब है, अगर मैंने इसका मतलब क्या हुआ, कि पहले A, B operate होगा किसी wave function पे, फिर B, A operate होगा, same wave function पे, फिर दोनों का subtraction हमें करना है, तो for example, इसको जब मैंने solve भी किया, तो for example, solve करने पे आया, lambda phi, तो क्या हो जाएगा, A commutation relation with B, sky, तो sky से sky cancel first रखते हो, तो यह हो जाएगा, A commutation relation with B की value आएगी, लेगा, तो इस तरह से हमें quantum mechanics में commutation relation को define करना है, ठीक है, और commutation relation की notation यह है, meaning यह है, ठीक है, अब problem क्या आती है आपे, आप लोगों से यह पूछ करोगा कि इसकी जरुवत क्यों पड़े है, पू पूछना चाहते होगे, नहीं पूछ रहे हो, तो बता रहेता हूं कि quantum mechanics में इसकी जरुवत क्यों पड़ी, actually, यह commutation relation, quantum mechanics में एक बहुत ही important concept बता रही थी, क्या concept बता रही थी, यह commutation relation, वो भी देख रहेते हैं, देखो, दो case बन रहेते हैं, जब भी हम commutation relation को solve कर रहेते है कि दो operator की जो commutation relation है, वो 0 भी आ रही थी, अगर 0 आ रही थी, तो इसका मज़़ा हम क्या समझते हैं, quantum mechanics में, means, means, a and b commute with each other, with each other, हम यह कहते थे, अगर a और b की commutation relation की value equal to 0 आ रही थी, तो इसका मज़़ा हम यह कहेंगे, कि a और b commutes करते हैं, एक दूसरे के साथ, अब इसका क्या मतलब तो quantum mechanics में, इसका मतलब यह था, कि जो a का eigen function होगा, for example, a का eigen function है si, और eigen value आती है, lambda a si, तो b का भी आइगन function same ही होगा, b का आइगन function भी same होगा, हाँ, बट आइगन value अला रही है, because b operator अलग है, तो इसका मतलब क्या होगा, कि अगर मैं quantum mechanics में यह कह रहा हूँ, कि a and b commutes with each other, तो इसका मतलब क्या होगा, both operator have same eigen states, इसका मतलब यह हो, जो कि मैंने equation की तुरू, रिक प्रजान भी किया है, कहने का मतलब क्या है, कि अगर quantum mechanics में दो operator की computation relation 0 आती है, इसका मतलब उन दोनों ही operator का आइगन function common है, clear होगी बात, यह fact काफी important होता था quantum mechanics के लिए, जैसी हमने इस fact के बारे में पता चलता कि, था कि दो operator के आइगन function सेम है, तो quantum mechanics में बहुत ज्यादा result बहुत आराम से निकलाते थे, यह बहुत जल्दी जल्दी हमें कई सारी information मिल जाती थी, क्योंकि हमें दूसरे आइगन function को रोने की ज़रूद नहीं पारती थी, हमाई पर एक ही आइगन function होता था, और वो सभी operator के लिए useful होता था, तो हमें information फटाफट मिलती चली जाती थी, quantum mechanics में, जैसे कि यहाँ पर हो रहा है, कि अगर A operator का आइगन function साई है, तो B operator का आइगन function ढूणने की ज़रूद नहीं है, direct B operator को उसी साई पर operate कर देना है, और result निकाल देना है, तो यानि खहने का मतलब है, जैसे ही quantum mechanics में, दो operator commute कर जाते थे, हमारी जो information थी, वो बहुत फटाफट फटाफट मिलती रहती थी, चाहाँ हम किसी भी physical system के लिए वो सब काम कर रहे हैं, आयोब आपको समझ्दा आगा, बट जब ऐसा नहीं होता था, for example case second, कि मेरे पास दो operator है, A, B की computation relation 0 के equal नहीं है, इसका मतलब क्या होता था, means, A and B does not, commute with each other, इसको हम ऐसे बोल सकते थे, means, अगर commutation relation A और B का not equal to 0 आ रहा है, तो इसका मतलब यह है, कि A, B, एक दूसरे के साथ commute नहीं करते हैं, यह do not commute, ठीक है, अब क्या हुआ, कि इसका मतलब अगर commute कर रहे हैं तो eigen function same है, अगर commute नहीं कर रहे हैं, तो eigen function different होगा है, कहीं का मतलब यह का अगर eigen function sign है, और eigen value क्या निकल रही है, A, lambda, sign निकल रही है, तो B का eigen function different होगा, because A और B इस case में commute नहीं कर रहे हैं, यह इस system के लिए A और B operator commute नहीं कर रहे हैं, तो यह क्या हो जाएगा, B sign होगा, फिर B के लिए मुझे नया function चाहिए, तो for example वो function है काई, तो B जब काई function के operator तो यह एक eigen value देगा, for example वो lambda B हम दिखा दे, और again eigen function as it is रहेगा, तो इस तरह से हमाई पास दो eigen equation मिल जाएंगे, और दो eigen function भी मिलेंगे, है ना, इसका मलदा, both operator cannot have, means, both operators can not have same eigen states, तो आपको लगा, असका मज में आया है कि क्यों, कॉम्टेशन रिलेशन काफी यूश्फुल है, quantum mechanics के रहे, क्योंकि अगर दो operator की communication relation equal to 0 हो जाती है, तो हमें eigen function हर एक operator के दुगूने की जरूवत नहीं है, हर एक operator के लिए eigen function धूणने की जरूवत नहीं है, या हर एक operator के लिए आइगन function को calculate करने की जरूवत नहीं है, क्योंकि एक operator का आगर मैंने eigen function calculate कर लिया, तो वो भी operator के लिए उतना ही useful होगा, जितना वो ए operator के लिए है, और इस तरह से हमारी जो calculation है, है वो सौर्ट हो जाएगी या सेल्कुलेशन का जो प्रोसेस है वो खतम हो जाएगा या बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें बहुत जल्दी मिलने लग जाएगी क्योंकि हमारे पास एक ही आइगन फंक्शन एड जो सभी ऑपरेटर के लिए उस्कुल है इसलिए जब भी कम्यूटेशन रिलेशन ब्टू ऑपरेटर इस इक्वल टू जीरो होता है हम ये कंकुलूजन निकालते हैं कि बोध ऑपरेटर हैं सेम आइगन स्टेट बट अगर पॉंटर मेकनिक्स में ऐसा नहीं होता फॉर एक्जांपल के सब्सक्राइब में जब कम्यूटेशन रिलेशन ब्टूइंड एंड वी इस नौट इक्वल टू जीरो तो दोनों ऑपरेटर के अलग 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 आइग करना पड़ेगा तो प्रॉसेस अपने आप लंबा हो गया तो इसलिए अगर क्वांटर मेकनिक्स में किसी दो ऑपरेटर की कम्यूटेशन रिलेशन इस नौट इक्वल टू जीरो है तो इसका मतलब क्या निकलता है कि मीज बोथ ऑपरेटर कैन नॉट है सेम आइगन कैसे नोट करोगे वह भी देख लिए तो इसको पहुंच करके नोट करना चाहां तो नोस करना में मिटा रहा हूं को क्या कि स JAC करता है मोमंटम ऑपरेटर मोमंटम पसीजिकल किष्कवर κα्दा ऐसी है अन्जव ऑपरेटर से सास्ट कि कि आनेर जी को मीज़ करता है किर्जिस्पलनों ato quantity को measure करने के लिए होते है quantum mechanics में तो वही time if y है if there are two operator A and B corresponding to two different measurable quantities then their commutation relation can be expressed as square bracket के अंदर A, B is equal to क्या होता है AB operator minus BA operator ठीक है अग उसके बाद आप क्या देखोगे quantum mechanics commutation relation between operators are very useful to determine whether they are eigen states या function जो भी आप लेखना चाहो eigen state और eigen function बात एक ही होती है quantum mechanics में whether they are eigen function oblique state are common or different कहने के मतलब है ये commutation relation quantum mechanics में ये बताती है कि कौन सी condition है जिसमें दोनों operator की same eigen state मिलेंगी और कौन सी ऐसी condition है जिसमें दोनों operator के different eigen state ये बताती है तो वो दो कीस है फस्ट केस है इस combination relation between operator a and b is equal to 0 जार ab operator minus b operator is equal to 0 तो इसका मतलब है जैन भी से जैट operator a and b अब जैने का मतलब है दोनों operator commute कर रहे हैं ऐसा हम quarter mechanics में कहते हैं और इसका मतलब होता है इस बोथ operator have same eigen state कहने का मतलब है ए ऑपरेटर की आइगन इस्टेट यहां स्काई है इसी तरह से भी operator की आइगन स्टेट भी स्काई ही होगी हाँ अलग बात है दोनों operator अलग अलग physical quantity को मीजर कर रहे है इस बज़े से उनकी आइगन इस्टेट यहां ए ऑपरेटर के लिए आइगन वेलू के आए लेमडा यह है तो बी ऑपरेटर के लिए आइगन वेलू लेमडा भी है ठीक है इट मींज बोट ऑपरेटर के नोट है से आइगन स्टेट कहने का मतलब है अगर ऐसा होता है कि दो ऑपरेटर की कम्यूटेशन रिलेशन क्वांटम मेकेनिक्स में जीरो नहीं होती है तो हम ऐसा समझते हैं कि वहां उन दूनों आइगन स्टेट अलग है यहां आइगन स्टेट मैंने एक यह ऑपरेटर की साइड दिखाई है जिससे एक ऑपरेटर की आइगन वेलू लेमडा ए मिलती है तो दूसरी इक्वेशन अलग बनेगी जो बी ऑपरेटर का जो आइगन फंक्शन होगा वो डिफरेंट होगा आइ युनिवर्सिटी के एक्वेशन में कॉमिटेशन रिलेशन के ओपर दो मोस्ट इंपॉर्टेंट कोश्चन अकसर पूछे जाते हैं वो दोनों मैंने यहां पे टिकप किया है ठीक है पहला कुश्चन है कैलकुलेट कामिटेशन रिलेशन बिट्वीन ऑपरेटर एक्स एंड सब्सक्राइब है दोनों को सॉल्व करके दिखाने मनें तो यह सिर्फ युनिवर्सिटी के लिए ठीग है फिर उसके बाद competition एक्जाम के लिए कैसे solve करना वह भी बता हूंगा तो solution क्योंकि competition exam में हमें सारे competition relation को sort कर तरीके से करना पड़ेगा तो university के में क्योंकि हमें कॉपी भणनी होती है तो नहीं लगे लेटे लिए तो जादर लगे लिए इस टैप में यह दो रोगल करके दिखाऊंगा उसके बास हम बात करेंगे कि competition exam में कैसे commutation relation आते हैं और उनको sort कर तरीके से कैसे करना है ठीक है तो पहले start करते हैं इन दोरो कोशन से जो अक्सर university के exam में पूछे जाते हैं तो पहला कोशन करते हैं कोशन है कि आपको x, px square bracket के अंदर means इनकी commutation relation को calculate करना है तो directly competition के exam में यह expression आपसे पूछ लेंगे कि इसका क्या result होगा तो इसको solve कैसे करना है सबसे पहले आपको इसका मदलब होता है x, px minus x, pxx, pxx, but इसको ऐसे तो calculate कर नहीं सकते हैं तो मैं कैसे calculate कर सकता हूँ, मुझे एक wave function को इस के उपर operate करना होगा, तभी मैं calculate कर सकता हूँ तो मैं यहां लिग दू, x, px के commutation relation के उपर मैंने एक sign operator को operate किया तो मैं इस relation के उपर भी sign operator को operate करना है, तो क्या हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, x, p, x, si, minus, p, x, x, si अब इसको solve करने से भी कुछ पता नहीं चला है, अब मुझे momentum operator का expression जाहिए, तो वो है minus i h cross del by del x क्योंकि यह momentum operator के x component की बात हो जाएगा, तो x component की operator form यूज करिया है, तो सम्वे से minus i h cross common आ जाएगा, तो मैं बाहर से minus i h cross लिख दे रहा हूँ, और यह हो जाएगा, x del by del x, x del by del x, si, minus, del by del x, x, si, I hope आपको समझ में आ रहा है, मैंने क्या किया, क्योंकि यहाँ पे भी px है, यहाँ पे भी px है, तो minus i h cross एक number है, तो उसको मैंने बाहर ले लिया, और बागी सब functional चीजों को अंदर रखा है, ठीक है, अब इसको तो solve कर नहीं सकते, तो इसको एज़िक छोड़ देंगे, x del si by del x, इसको solve कर सकते, इसको कैसे कर सकते, first function को छोड़ेंगे, second function का differentiation करेंगे, plus second function को छोड़ेंगे, first function का differentiation करेंगे, इस तरह से, तो पहले मैं x को छोड़ रहा हूं, और si का differentiation कर रहा हूं, फिल मैं si को छोड़ू है, और x का differentiation करेंगे, इस तरह से, अचा एक बार बढ़ यह एक्स्पैसन और यह एक्स्पैसन सेम है तो धोमों कैंसल आउट हो गए आधिएया से क्या हो जाएगा तो यहां से क्या solve किया था? square bracket x px कॉम ने solve किया था, जो sign पर update गुरा था, और result क्या आया? minus, sorry minus कहीं क्या आया? i h cross i h cross sign, अजब sign को sign से replace कर सकते हो तो commutation relation between x and px का result क्या आया? i h cross important बात बताते हैं आपते कि similarly आप यह सब प्रूफ कर सकते हो similarly आप यह भी प्रूफ कर सकते हो y, p y की जो commutation relation होगी वो भी minus i h cross होगी और ऐसी आप z, p z की भी commutation relation प्रूफ करोगे तो यही आई थेकर इसको पहुच करके नोट चलो मैं मिटा रहूँ तो इस तरह से आपको कहला question solve करना है अब बात करतें second question की वो भी बहुत important है युनिवर्सिटी के एक्जाम के लिए फर एक्जामपल वन बीकेस वन डेमिशनल केस तो अबन टोंगें की operator क्या हो जाएगा यह हो जाएगा पी एक्स operator का square upon 2m ठीक है यह इसी लिए मैंने operator फॉर्म पहले ते पढ़ा दिए थी यहां पर आप लिको गें फर फ्री पार्टिकल फ्री पार्टिकल जो potential energy VX होती है वो 0 होगा फ्री पार्टिकल का मतलब ही यह है कि उसे मैंने किसी potential फिल्ड में बाउंड नहीं किया इसका मैंना potential energy उस पार्टिकल के लिए 0 तो फ्री पार्टिकल के लिए Hamiltonian operator क्या हो जाएगा PX square upon 2N यह हो जाएगा ठीक है potential energy होगी नहीं अब मुझे Hamiltonian operator गार्टिकल मैं one dimension case की बास कर रहा हूँ तो one dimension case में momentum operator क्या हो जाएगा momentum operator हो जाएगा PX अब मुझे क्या करना है मुझे इन दोनों का commutation relation मनाना है drive करना है Hamiltonian operator PX operator for 3 particle क्या होना है अब हमें यह calculate करना है तो Hamiltonian operator for a 3 particle हमें पता है यहाँ पर solve करते हैं तो क्या हो जाएगा मुझे इसके उपर एक wave function को operate करना होगा for example again हम साई को ही ले ले रहे हैं तो यह क्या हो जाएगा Hamiltonian operator momentum operator पहले साई पर operate होगा minus ठीक है ऐसे ही कर देते हैं पहले relation मना देते हैं minus PX operator X H ठीक है और साई पर यह operate होगा तो क्या हो जाएगा operator की form हमें हमें लिख नहीं पर जाएगी इस बार क्योंकि यह यूनिवर्सिटी के एक्जाम के लिए हम numerical को solve कर रहे हैं ठीक है तो for example मैं अभी ऐसी लिख दे रहा हूँ ठीक है operator और Hamiltonian operator क्या हो जाएगा PX operator का square अपन 2M और यह side पर operate हो रहा है अच्छा यह बताओ यह सब एक ही operator है same operator same operator है तो मैं कैसको PX operator का cube अपन 2M लिख करता हूँ और इसको क्या लिख करता हूँ PX operator का cube अपन 2M और इस side पर operate हो रहा है clear हो गए बाद अच्छा हमें PX operator की value पता है यह क्या है minus IH cross del Y del X होती है अच्छा यह बताओ इसका cube करूँगा तो क्या होगा तो cube करूँगा तो यह PX operator का cube हो जाएगा minus IH cross del Y del X operator का cube तो simple सी बात है यह हो जाएगा minus I का cube X is cube del cube by del X cube I cube क्या होता है minus I cube देखो minus I square into minus I यही तो I cube होगा careful ही करना नहीं तो समझ में ही आएगा minus का I cube क्या लाता है minus का I square plus into minus I अब minus का I square minus 1 होता है ठीक है चाहे आप I square की बात कर लो वो भी minus 1 होता है चाहे minus I का whole square की बात कर लो यह भी minus 1 नहीं होता है और यहाँ minus I पहले से है तो यह क्या होगा minus minus plus यह नहीं यह आई हो गया तो कुल बिलाके हमारा जो momentum operator का जो cube है वो क्या है इसको हटाके मैं आई दीक है ठीक है तो यह side में note कर लो कि P यहाँ हमने side में note कर लिया PX operator का cube क्या हो गया I H Q X cross cube del cube by del X cube यह हुआ यहाँ value put कर दू ठीक है पॉल्च करके note करना चाहाँ तो note कर दू ठीक है यह पाद चेक कर लेते I square क्या हो गया minus I square minus 1 और minus I फिर बचा तो वो हो गया minus 1 minus I plus I ठीक है तो यह operator पॉल्च कर दूब हो गया तो क्यों जाएगा यहाँ पर minus minus नहीं है अब डिरेक्टी इन्हों को काट नहीं सकते हैं यह भी माँ बता हूँ ठीक है यह आपका final result हुगा यह तो result मैंने किसके लिए लिखा है वन डिमेशनल सिस्टम के लिए लिखा है वन डिमेशनल सिस्टम के लिए हैं तो उस केस में हम क्या करेंगे इसको पॉच्च करके नोट कर लो मैं मिटा हूँ कर दिमेशनल सिस्टम केस में जो मोमेंटम ऑपरेटर होगा वो कहता होगा टोटल मोमेंटम ऑपरेटर और पार्टिकल का जो हमिल्टोनियल ऑपरेटर होगा उसमें भी टोटल मोमेंटम ऑपरेटर होगा और जो मोमेंटम ऑपरेटर होगा जिसका कॉमेटीशन कराना है वो भी मोमेंटम टोटल मोमेंटम ऑपरेटर होगा कहने का मतलब है 3D case Hamiltonian operator सो यह हो जाएगा where जो P होगा P square होगा PX operator का square प्लस PY operator का square प्लस PZ operator का square और जिसकी value हमें पता है क्या होती है माइनस H cross square डिल्टा इसकोर और जहां पर यह P होगा वो क्या होगा P operator होगा माइनस I H cross डिल्टा अब सिंपल सी बात है for free particle क्योंकि हमें चिसके लिए calculate कर रहा for a free particle चो potential energy होगी यहां पर potential energy function of XYZ क्योंकि particle जो हमारा system में वो three dimension का है तो potential energy क्या होगी function of XYZ तीन होगी but यह 0 होगी for a free particle क्योंकि free particle के लिए free particle के लिए free particle क्याने का मदलब उस पर कोई force काम ना कर रहा हो कोई external field काम ना कर रहा हो तो external field काम ना कर रहा हो इसका मदलब उसकी जो potential energy होगी होगी अभी बताता है तो इसका मदलब जो Hamiltonian operator हो जाएगा for a free particle वो जाएगा P कैप स्क्वाइब अपॉन है और इसकी जो commutation relation होगी इस Hamiltonian operator की वो होगा स्क्वाइब एस्केप इसक्वाइब एक अंदर for free particle इस इक्वाइब अब यह क्या होगी यह भी जीरो आएगी देखते हैं ठीक है अब यह देखने के लिए उपर की सब चीजे में मिठा रहा हो ठीक है पास्च करते मोट करते रहा करो कर दो कि अब यह देखते हैं अब और फ्री पार्टिकल की पास तिर्फ काइनेटिक अनर्जी नहीं होती यह बार आप अपने दिमांग में फिट कर देखें तो क्या जाए यहां पर लिखोगी कमिकेशन रिलेशन बेट्वीन हमिल्टोंियन एंड मोमैंटबम उपरेकर को हमें साइ के ओपर अपर आपरेट करना है तो यह हो जाएगा एच पी ओपरेटर ओपरेटर ऑपरेटर आपरेटर ऑन काइब सबका एक्सपरेशं मुझे पाटा है ठीक है फूट करना सुरू कर यह मैंने सर्कट मां दिया इसको साहिक इमिल्टॉम्य whispering क्या होता है पी-ris-hill मोलं इन्टू टीए एअपरेटर मार्यनस दी लूब टीए स्ट्रिव मोलं रियो हजाला 2 एम बाहर निकंड सकते हैं, 1 अप़ान क्या कर दाग 2 प्टुम पुरा जीरो हो गया था तो twa मज देख लेना ठीक है पदा लूँ झीस का साइब्स करा तरो क्यों होगा योना थी ओपरेटर का क्यू माइनस दी ओपरेटरल का क्यू को सब्सक्राइ अचा प्य ओपरेटर हुमने पता है माइनस आई एच क्रोस डेल्टा है तो पी ओपरेटर का क्यूब हो जाएगा माइनस आई एच क्रोस डेल्टा या ग्निमेंट का क्यूब तो यह हो जाएगा माइनस i square का मतलब माइनस 1 और माइनस माइनस प्लस i h cross का q देलता q तो क्या करोगे minus sorry minus करेंगे i h cross cube को बहा निकाल लोगे i h cross cube को बहा निकाल लोगे upon 2m हो गया और यह हो जाएगा gradient ठीक है यह हो जाएगा gradient का q minus gradient का q अभी भी नहीं काटोगे पहले si को अपरेट करो तो यह हो जाएगा i h cross का q upon 2m और यह हो जाएगा gradient का q si minus gradient का q si अब यहाँ पर आप cancel out करोगे और फिर result आएगा 0 यहनि 3 dimensional case के लिए Hamiltonian operator और momentum operator की commutation relation जीलो आएगी और यही answer है इसको फॉर्च करके नोट करनो मैं मिटा रहा हूँ अब यह समझ लेते हैं कि competition में commutation relation की question को कैसे solve करना है उसको solve करने के लिए कुछ मेरे पास ट्रिक्स हैं या कुछ पॉर्मले नोट कर लो नमबर वन क्या है कि अगर सेव operator होगा तो उसकी commutation relation जीलो हो ठीक है दूसरा अगर दो operator का sum है वो तीसरे operator के साथ commutation relation उसकी calculate करनी है तो यह हो जाएगा a commutation with c commutation relation with c plus b commutation relation with c ठीक है इसी तरह से एक और relation हम बना सकते हैं यहीं पर लिख देते हैं third a, b plus c के साथ commutation relation a की बना नहीं है तो यह जाएगा a, b square bracket के अंदर plus a, c square bracket के अंदर इसी तरह से अगर मिले पास दो operator का multiplication operator है a, b उसका c के सब commutation relation calculate करनी है तो इसको आप ऐसे calculate कर सकते हो a, b commutation with c यानि b और c का commutation relation plus a, c का commutation relation into b इस तरह से यह एक और formula बना करते हो आप a, b, c तो क्या हो जाएगा square bracket के अंदर a, b multiply by c plus multiply by b on a, c यानि commutation relation between a and c ठीक है जी का multiplication किसके साथ होगा a, b की commutation relation के साथ है तो अंदर कैसे बनना है आपको देख रहा होगा clear आपको देख रहा है जब b के साथ होगा तो c बाहर रहेगा और जब c के साथ commutation relation होगा तो b बाहर रहेगा ठीक है अगर पर एक्जामपल कोई constant आता है पर एक्जामपल a लेम्डा b होता है यह लेम्डा क्या है कोई constant है तो इसकी commutation relation में लेम्डा बाहर भी लिख सकते हैं और a b का commutation relation निकाल सकते हैं यह एक और formula लिख सकते हैं अगर लेम्डा a के साथ हो और b के साथ साथ कम्युटेशन इसके निटाल नहीं हो तो लेंड़ा को आप बहर दे सकते हो और एक कि मिलेशन ब के साथ निकाल सकते हो यहां इनगा है नंगा जैसे हैं कि लेंड़ा है पी x यहींनि पोजीशन और मोमेंटम आपरेटर की कोमेंटेशन रेलेशन के लिए फर एजामपल अगर यह पावर n है यहां मोमेंटम आपरेटर की पावर n है तो यह हो जाएगा आई n x cross और p x की पार n minus 1 यह formula जुँच करते हैं और same यह formula कैसे बन जाएगा अगर मेरे पास x operator की पावर n है और p x है square bracket के अंदर तो यह हो जाएगा i n x cross x की पार n minus 1 यह सब important formula है इन formula का यूज हमें commutation relation को solve करने के लिए कैसे करना है यह भी सब देख लेते हैं आगे आने वाले दो मेरेटल में तो इसको परच करके note कर लो में मिटा लो commutation relation के दो और important formula मैं देखाना बोल जा 10th formula क्या है a b की जो commutation relation होती है वो b a की commutation relation की negative होती है अब आप को होगी फैसे मैं बता देता हूँ जैसे हमने a b के बारे में पढ़ा था a b की commutation relation को हम a b minus b a लिखते थे तो इसमें मैं minus sign common layer हो तो यह हो जागा b a minus a b अच्छा b a minus a b की जो commutation relation होगी उसको हम ऐसे लिख सकते हैं b, a क्योंकि मैं आपको बता दूँ कि b, a लिखने का मतलब क्या है इसको आप b a minus a b लिखोगे तो इस तरह से हमें यह पता चलना है कि a b की commutation relation minus sign होती है b a की commutation relation अच्छा एक और important formula है 10th की बाद 11 कि अगर a की a का कोई function है for example function of a comma a से ही commute कर रहा है तो यह zero होता है अब function of a कहने का मतलब है for example function of a, a की part n हो है या function of a a की part a square plus 3a है इस तरह से ठीक है तो इन दोनों के case में for example इस formula को हम ऐसे modify कर सकते है a की part n, a की commutation relation क्या होगी zero होगी और ऐसी a square plus 3a comma a की commutation relation की zero होगी ठीक है यह formula कैसे काम करेगा को मैं आपको दीदे दीदे बताऊंगा ठीक है जब numerical solve कराऊंगा या competition exam में कैसी कैसी problem आती है जब उनको मैं solve कराऊंगा तो यह formula कैसे काम करते हैं वो भी मैं आपको सिखाऊंगा खीक है जैसे for example एगर function हम ले ले लेते हैं for example a cube plus 4a square plus 8a को मैं commute करूं a से तो यह भी zero होगा तो इस type से जो इस side को है यह क्या function of a है इस type का जितना भी expression है को मैं से पहले का वो क्या function of a तो तभी भी जब function of a किसी a operator से ही operate होता है तो result हमेशा चीड़ होता है तो इसको pause करके लोक्त अलोग मैं लिटारा है तो इम exam में कैसी कैसी problem आती है उन सब पर आपको डिसकस करना शुब करते है तो सबसे पहले बात करते हैं number first Commutation relation of position operator ठीक है Commutation relation of position operator ठीक है तो commutation relation और position operator क्या हो गए आपके पर एक्जामपल एक्स का एक्स के साब commutation relation वाई का वाई के साब Commutation relation operation ठीक है और Z का Z के चाब Commutation relation ये सब 0 होता है क्यों जीद होता है इसके पीछे वो कॉमला है जो मैंने लिखता था कि जब same operator की Commutation relation find करते हैं तो वो हमीशा 0 होती है ठीक है अब ऐसा एक और condition में हो जाएगा जब X की पार N का X के साथ ही Commutation relation निकाले Y की पार N का Y के साथ Commutation relation निकाले ये Z की पार N का Z के साथ Commutation relation निकाले तो ये भी 0 होता इसमें जो फॉर्मला काम कर रहा है वो है function of A, A क्योंकि Competition exam में solve करने का इम होगा रही आपके पास तो डरेक्टी आपको formulae से ही Commutation relation को solve करना है अधर वही अगर proof करना हो तो मैं आपको बता दू एक question proof करके दिखा रहेते हैं तो जैसे for example X, X की Commutation relation निकाल निकाले है तो इसको स्थाई पर operate करना होगा यानि X into X minus X into X ये स्थाई पर operate होगा ये सब क्या है operator है तो X operator X operator sign minus X operator X operator sign X operator ये पोजिशन operator क्या रखता है variable का multiply रखता है तो ये हो जागा X square sign और ये भी हो जागा X square sign तो दोनों same है तो दोनों 0 तो यहां से X Commutation relation with X operator sign 0 है इसका मतलब X, X की value 0 है इसी तरह से बाकिए आप commutation relation को proof कर सकते हो ठीक है इसको आप पहुच करके note कर दे इसके बाद और भी commutation relation होती है जैसे for example X का Y की सब commutation relation Y का Z की सब commutation relation ये Z का X की सब commutation relation गी 0 आता है simple method इंप प्रूफ करेगा आप कैसे प्रूफ कर सकते हो कि X, Y का commutation relation की सब्सक्राइब करोगे तो X operator Y operator minus Y operator X operator इस type इंप प्रूफ करोगे अब operator का काम क्या है simply multiply करना variable का तो ये X, Y, Si हो जाएगा और ये Y, X, Si हो जाएगा अब क्योंकि variable आगे भी को पीछे लगा कोई फरक नहीं पादता तो X, Y, Si minus X, Y, Si ये दोरों cancel तो 0 तो कहने का मतलब है X, Y का commutation relation of operator on Si 0 है तो इसका मतलब X, Y का commutation relation भी 0 है अगर ऐसा है तो हम इंगर से कोई सभी relation proof कर सकते हैं अगर ऐसा है तो ठीक है ऐसा है तो हम ये भी proof कर सकते X की power N, Y Y की power N, Z और Z की power N, X is equal to 0 या हम ये भी proof कर सकते हैं X, Y की power N equal to Y, Z की power N equal to Z, X की power N इनकी भी commutation relation उचीद होगी इस तरह से position से related जितने भी commutation relation की question पूछे आ सकते हैं वो आपकी screen के सामने हैं इनको आप पहुच करते हैं अब बात करते हैं commutation relation of momentum operator इससे number second बोल देते हैं commutation relation of momentum operator ठीक है अच्छा अच्छा तो पहले तो जो सबसे easy commutation relation है वो PX, PX के साथ PY, PY के साथ और PZ, PZ के साथ इससे बात करते हैं यह commutation relation 0 होगी क्योंकि हमने पहल लखा है जब दो operator से हम होते हैं तो उनकी commutation relation 0 होते हैं ठीक है अगर ऐसा है तो मैं यह भी बना सकता हूँ PX की पार N, PX भी 0 होगा PY की पार N, PY भी 0 होगा और PZ की पार N, PZ भी 0 होगा ठीक है यहां पे तो property यह जो है FA, A की commutation relation हमीशा 0 हो अगर एक और commutation relation आती है वो है PX, PY की commutation relation PY, PZ की commutation relation और PZ, PX की commutation relation यह भी 0 होती है अगर कोगे कैसे एक proof कर देते हैं ठीक है, proof करेंगे तो क्या हो जाएगा PX, PY operate on PY equal to PX, PY, minus PY, PX यह क्या है, operator ही यह जाएगा इनको हमने PY के उपर operate किया है तो क्या हो जाएगा यह जाएगा यह जाएगा यह जाएगा यह क्या हो जाएगा यह जाएगा एक function लिया है ठीक हो उस function की value xy है तो जब भी आप इसको operate करोगे function पे तो आपको पता है इसका result भी 1 आएगा और इसका result भी 1 आएगा तो इसका मतलब यह दोनों सेम है, आपके पीछे लिज सकते हैं, इनको, minus h cross square, ठीक है, और यह जगए del square अपन del x del y, और minus del square, del x del y, और यह साह, तो answer हो जागा, minus h cross square, del square psi, del x, del y, minus del square psi upon del x, del y, तो ये दुरों cancel होगे, और result आया, 0, ठीक है, तो कहने का मतलब है, ये क्या आएगा, px, py, जब operate हो रहते, साइट ये तो 0 आगया, इसका मतलब, px, py, की commutation relation 0 होगी, ठीक है, निगाए देखा, ठीक है, तो इस तरह से ये result आया, इस तरह से ये relation भी पूब कर सकते हो, और ये वाली relation भी पूब कर सकते, और ये वाली relation भी पूब कर सकते, और सकती note कलो, In fact और भी Commutation Relation Proof कर सकते हैं अगर ऐसा है तो ऐसा भी होगा Px की पार N Py Equal to Py की पार N Pz Equal to Pz की पार N Px Equal to 0 या ऐसे इनका opposite भी कर सकते हो Px, Py की पार N Equal to Py, Pz की पार N और Pz, Px की पार N इनकी भी Commutation Relation 0 आईए अच्छा अब यह देख लेते हैं Total Momentum Operator यही P square तो जब मैं Px के साथ Operate करूँ तो क्या आता है तो यहाँ पे मैं इस Operator इस Commutation Relation को ऐसे रिख सकता हूँ Px square plus Py square plus Pz square Commutation Relation with Px अब यहाँ पे एक formula है A plus B plus C को अगर में B के साथ Commutation Relation मना हूँ तो यह हो जाएगा A D plus B D plus CD इस तरह से तो यहाँ तो यहाँ तो यहाँ तो यहाँ अपरेटर का एडिशन किसी थार्ड अपरेटर के साथ आ रहा था तो A C हम कर रहे थे प्लस A B C कर रहे थे इस तरह से तो यही फॉर्मला जब तीन अपरेटर का सम हो तब कैसे होगा तो वो उपर लिख रहे था है तो यह क्या हो जाएगा P X square P X plus P Y square P X plus P Z square P X इस तरह से Commutation Relation मने ही ठीक है आपको पता है उपर जितने भी फॉर्मले लिखे हैं वो यह बता रहे हैं कि यह भी 0 है यह भी 0 है यह भी 0 है तो यहाँ से हमें एक Final Relation की मिला कि P Total Momentum Operator का स्ट्वायर P X के साथ Commute करता है Total Momentum Operator का स्ट्वायर P Y के साथ भी Commute करता है और Total Momentum Operator का स्ट्वायर P Z के साथ भी Commute करता है यानि ये तीनों relation equal to zero नहीं थीख तो commutation relation की ये सब खौरूले थे इनको आप पहच करके मोट कर लो थीख है मैं मिठागा अब समझते हैं कि momentum operator की commutation relation position operator के साथ क्या हो दी तो कुछ तो रिजाद सम पहले से जानते हैं जिनको मैंने proof करा दिया जैसे x, p, x की commutation relation मैंने proof करा दिती क्या थी i, h, cross ये equal होती है y, p, y के और z, p, z के ठीक है इसे मैंने proof कराया था तो आप को यादू ठीक है अब important बात क्या है कि अगर मैं इनको reverse कर दूँ यानि p, x, x कर दूँ या p, y, y कर दूँ ठीक है या p, z, z कर दूँ तो ये क्या बता रहा है ये result आज़ागा minus i, h, cross यहाँ पे कौन सा result रिखुच हुआ a, b का commutation relation minus b, a के commutation relation के बराबर होता है यहाँ पर ये result दूँ ठीक है, एक और formula इस equation को देखके बनाईए अगर ये x की पार for example, 2 है या 3 कर लेते या n कर लेते फिर 2, 3 करते रहेंगे ठीक है for example, ये x की पार n है और ये p, x है is equal to y की पार n, py है ठीक है, ये सब operator है इनके उपर cat लगाते रहें या z की पार n, p, z है ये operator है इनकी commutation relation क्या होगी तो यहाँ पर एक formula मैं आपको बता दूँ हैने बताया था x की पार इनका जो formula भा पहले बो लिख लेता है क्या था n, i, h, cross सबके लिए एक तो नहीं हो सकता हैना सबके लिए एक नहीं हो सकता क्योंकि variable आज़ता है यानि for example इसका formula लिखे तो यह होता है i n, i, h, cross x की पार n-1 ऐसी y की पार n, py का formula क्या बन जाएगा n, i, h, cross y की पार n-1 और ऐसी z की पार n, p, z का formula बन जाएगा n, i, h, cross z की पार n-1 इसी तरह से इस ताइब भी लिखते है क्या हो जाएगा खरें, तो यह हो जाएगा x, p, n, p, x x, p, x ठीक है x, p, x की पार n x, p, x की पार n का commutation relation होगा n, i, h, cross p, x की पार n-1 और y, p, y की पार n का formula बन जाएगा n, i, h, cross, p, y की पार n-1 और ऐसी z, p, z की पार n का formula बन जाएगा n, i, h, cross, p, z की पार n minus 1 ठीक है इस तरह से formula बन जाएगा ठीक है जहाँ n आपका मैं मतातूँ हो बेहर जो n होगा ये 1, 2, 3, 4, 5, etc हो सकता है ठीक है ये सारे आपके important formula है क्योंकि competition के exam में आप competition relations और तो करने वाले हो नहीं क्योंकि इत्ता time होता नहीं है डेक्टा में देखना होता है और फिर answer पर ठीक करना होता है तो उस according ये सारे formula आपके ख़फी important बन जाते हैं ठीक है और भी formula है जैसे for example xpy equal to ypz equal to zpx ये 0 होता है ठीक है उपर की चीज़ें आप पहुच करके लोग कर सकते हो मैं मिठार हो ठीक है अब कहते होता है वही proof करने की process करने हो ठीक है देखो for example मैं एक relation proof कर दूए याँपे side में जैसे xpy की commutation relation को calculate करने के लिए मुझे sign operator चीए sign wave function चीए तो xpy ये दोनों क्या है operator है minus pyx ये sign पे operate होगे तो क्या हो जाएगा p operator की value आपको पता ih cross x del y del y minus del y del y ये x हो जाएगा अब साइको अंदर रेज़ होगे तो minus i x cross तो क्या हो जाएगा ये x del psi y del y और minus del y del y और ये x psi के operate होगा ठीक है तो क्या हो जाएगा minus i h cross minus i h cross इसको इस साइड रापके जाएगा ठीक है तो ये हो जाएगा x del side y del y minus पहले मैं x को छोड़ाँ और psi पे operate करऊ तो del side y del y और फिर psi को छोड़ूँगा और x पे operate करऊँगा तो del x by del y ये क्या हो जाएगा जीए खिक है तो क्या हो जाएगा ये 0 है और ये दोनों से में तो कुल मिला के 0 यनि हमारा result क्या आना है x p y की commutation relation जब psi को अपरेट हो जीए तो 0 होता है इसका मतलब x p y की commutation relation 0 होगी है ठीक है इसको पहुँच करके आप इस तरह से हम ये भी proof कर सकते हैं कि x की power n p y की commutation relation is equal to y की power n p z की commutation relation equal to z की power n p x की commutation relation भी 0 होगी और इसी तरह से हम ये भी proof कर सकते हैं x p y की power n की commutation relation equal to y p z की power n की commutation relation और z p x की power n की commutation relation भी 0 होगी ठीक है तो ये important result है आप इनको पहुच करके note कर लो मैं मिठा लो अब बात करते हैं अगर total momentum operator पी operator का square x के साथ operate होगा तो क्या आएगा रिजर्ट ठीक है अब इसके लिए मैं साइ को ऑपरेट करने वाला नहीं हूँ इसको आप साथ कर तरीके से सॉल्ट करते हैं कैसे करेंगे कि देखो पी operator का square यह यह होती है पी x operator का square प्लस पी y operator का square प्लस पी z operator का square ऐसे ही होता है comma x operator अब यहां पर एक formula हमने पढ़ लखा था कि अगर a plus b commute with c तो क्या होता यह a c plus b c एकसी पढ़ा था तो अगर तीन का addition हो तो क्या होगा शेहने का मतलब है अगर a plus b plus c का किसी d operator के साथ commutation relation निकाले तो क्या जाएगा a d plus b d और plus c d इस तरह से तो यहां value put कर दो तो क्या हो जाएगा p x operator का x के साथ commutation relation plus p y operator का square का x के साथ commutation relation और p z operator के square का x के साथ commutation relation तो मैंने बताया था कि जब दो different होते हैं जैसे x है और यहां पर momentum का कोई दूसरा component हो तो यह 0 होता है अभी मैंने यह साथ formula लिखवाए हैं तो यह दो commutation relation 0 होगी हरा क्या क्योंकि मैंने इसके लिए formula लिखवाए था p मैंने यह से लिखवाए होगा formula x p y की पार n की commutation relation 0 होती है तो अब्यसी बात है p y की पार n x की commutation relation भी तो 0 होती है अगर यह 0 है तो minus plus n से फरक क्या पड़ता है इसका reverse भी 0 ही होगा simple सी बात है पर ऐसे ही आप मैंने यह भी proof करा था कि p z की पार n की x की सब commutation relation क्या था 0 था अब मुझे इसको solve करना है इसको solve करने का तरीका क्या बचाया था देखो मैं आपको बचा दू हमें क्या पता है x p x की पार n का commutation relation पता है क्या था n i h cross p x की पार n minus 1 यह बता है था तो इसका मतलब x p x का square इसका commutation relation क्या हो जाएगा यहां n की जगा 2 रंग दोगे i h cross और एक power कम होगी तो p x यह reverse है तो reverse के लिए क्या करना पड़ता है यानि p x operator का square x की value होजेगे minus 2 i h cross p x तो यह क्या होजाएगा minus 2 i h cross minus 2 i h cross p x यह answer दोगा ठीक है p operator का square x ऐसी हम यह proof कर सकते है p operator का square y के साब commutation relation हो जाएगा minus 2 i h cross p y और ऐसी p operator x square का commutation relation with z operator क्या होगा minus 2 i h cross p z ठीक है यह भी operator ही है ठीक है तो इसको pause करके नोग कर लो में मिटाओं अब बात करते हैं अब बात करते हैं अब बात करते हैं अब थर्ड पॉंट की सब्सक्राइब करते हैं अब बात करते हैं अब बात करते हैं इसको अब फॉंक्शन को ऑप्रेट करके सॉल्ट नहीं करूंगा इससे मैं directly solve करूगा आप solve कैसे करना वो देखो यहनी हमें यह relation find out करने हैं तो क्या हो जाएगा Hamiltonian operator का x operator के सब computation relation determine करने के लिए Hamiltonian operator को full form देनी पड़ेगी यहनी P operator का square upon 2m प्लस potential energy operator यह Hamiltonian operator हो गया comma x ठीक है अब important बाट क्या है कि मैं आपसो यहां बता दूँ कि यहां पे भी ऐसी condition है A plus B plus C के साथ commutation क्या हो जाएगा A C plus B C ठीक है तो यह क्या हो जाएगा अच्छा और एक और चीज़ मैंने बताई थी ठीक है अजे कर देंगे ती square T operator का square upon 2m comma x और यह हो गया प्लस B operator का x के साथ commutation relation अच्छा यहां पर प्रपर्टी की मैंने बोला था कि अगर लेम्डा A comma C है और लेम्डा A constant है तो हम लेम्डा को बाहर ले सकते हैं Commutation relation के brackets से ठीक है तो लेम्डा बाहर आ सकता है तो क्या हो गया यहां पर operator का x के साथ commutation relation अच्छा यह हम पहले से calculate कर चुके है इसकी वैल्यू क्या थी P operator के square था x के साथ commutation relation क्या था minus 2 क्या था minus 2i x cross P x था अगर यहां x है तो P x होगा यहां y होगा तो P y होगा यहां z होगा तो P z होगा Simple सी बात है तो यह हमें सोचना ही नहीं है यह तो हम पड़ावट करते है minus 2i x cross P x upon 2m plus इसकी competition relation मुसान नहीं है अच्छा एक बात बताओ कि potential energy एक function है पर एक्जामपल 1D case का one dimensional case में harmonic और सी बेटर की बात करें तो उसकी potential energy का एक्सपरसर होता है हाव के एक्सी इसपर तो अगर मैं इसका commutation relation निकालूँ पर एक्जामपल V x का x के साब commutation relation निकालूँ तो मुझे side के ओपर operate कर ना होगा इसका मतलब क्या हो गया V x minus x d side अच्छा मैं V की value put करूँ तो यह हो जागा half k x square into x और यहां x half k x square अच्छा यह सब function ही तो है इनका multiplication होगा कोई operation तो हो नहीं सकता इसके लावा तो यह हो जागा half k x cube minus half k x cube और इसको side के operate करना है तो क्या हो जागा है यह half k x cube side minus half k x cube side इसका मतलब क्या है कि यहां पर देख लेते हैं जी एक्स कमा एक्स का formation relation जब side के operate हो रहा तो जीरो हो गया इसका मतलब क्या हो गया कि potential energy किसी भी position operator के साथ commute करती है क्योंकि वह एक function है function का multiplication नहीं हो सकता multiplication हो सकता है इसका मतलब उनका permutation relation 0 होगा सिंपल से बात है तो यह क्या हो जागा जीरो हो गया ठीक है और यह सब चीजे मिटा दूँ तो क्यों जागए यहां पर यह वो two set to cancel हो गया तो यह हो गया minus i h cross px by यह यह हो गया Hamiltonian operator का x के साथ commute क्योंकिशन ठीक है इसी तरह से हम y और z के लिए भी different कर सकते हैं for example Hamiltonian operator का position operator y के साथ commutation relation होगा minus i h cross py m और ऐसी Hamiltonian operator का position operator z के साथ commutation relation का हो जाएगा minus i h cross pz by m ठीक है सही कर रहा है हमने ठीक है तो इसको पहुच करके आप लोग कर लोग मैं मिटा होगा अब हम Hamiltonian operator का momentum operator के साथ commutation relation के लिएशन के लिएशन पर एक्जामपल अभी हम px operator के साथ commutation relation determines रख़ए तो क्या करेंगे इसको solve कर ला है तो इसको भी sort कर तरीके से solve करेंगे Hamiltonian operator px momentum operator का x component तो क्या हो जाएगा ये? Hamiltonian operator होतार P operator का square P operator का square upon 2M plus potential energy operator ठीक है? और ये हो गया PX अगेन वही जेम फार्मुला है तो commutation relation को और expand कर देंगे तो ये हो जाएगा 1 upon 2M और ये हो जाएगा momentum operator का square कॉमा PX operator ठीक है? लग V operator का commutation relation PX operator के साथ अच्छा मैंने एक फार्मुला लिख भाया था अगर आपको याद हो कि momentum operator का square PX operator square के साथ commutation relation 0 होता है in fact P operator square का PY operator के साथ P commutation relation 0 होता है in fact P operator का PZ operator के साथ ही commutation relation 0 होता है है न? ऐसा मैंने अभी formula लिख भाद हो इसलिए लिख भाद हो तक ही सब कुछ shortcut हो जाए ये 0 होगे सिदे-सिदे मुझे सिर्फिस को solve करना है B potential energy operator का momentum operator के साथ commutation relation अब कुछी operator के commutation relation को ही calculate करना पड़ता है तो for example अभी इसको calculate करना पड़ रहा है तो यहां पर हम इसको यहां से Skype कर जिते और यहां पर potential energy operator और momentum operator की commutation relation निकालते हैं तो इसके लिए मुझे साथ पर operate करना पड़ेगा final तरीका तो यही ज़िए अगर shortcut नहीं है तो final तरीका ऐसी करना है तो क्यों जाएगा potential energy operator PX operator minus PX operator potential energy operator operate होगा साई की होता है अब मैं आपको बता दू potential energy हमें पता ही नहीं है क्या है तो उसको agitive रहन देते हैं तो क्या हो जाएगा है momentum operator का expression हमें पता है PX क्या होता है minus IH cross del by del X minus IH cross को common नहीं है तो यह V del by del X minus del by del X minus del by del X और यह V हो गया और यह साई हो गया तो कहने का मतलब है जब operate रस्ताई को wave function को operate wave function पे operation करोगे तो यह हो जाएगा V del साई by del X और यह हो जाएगा minus del by del X यह हो गया V साई अब इसको solve करना है तो कैसे solve करोगे तो यह हो जागा minus I X तो V del side by del X और यह क्या हो जाएगा पहले V को छोड़ते हैं और del side by del X हो जाएगा और फिर side को छोड़ेंगे तो del V by del X हो जाएगा आपको यहांसे clear दिख रहा है कि यह दोनों चीज़ें सेम हैं तो cancel out हो जाएगी और यह माइनस है यह माइनस है तो क्या हो जाएगा I X cross side by del X तो कुल में आके potential energy operator का momentum operator के X component के साब commutation relation साई equal to क्या आ रहा है I H cross साई del V by del X तो साई से साई हटा सकते हो तो यह commutation relation के आ रही यह आ जाएगी I H cross del V by del X तो final result तमारा क्या हो जाएगा I H cross del V by del X तो यह क्या होगा Hamiltonian operator का momentum operator के साथ commutation relation के X component का ऐसी अगर मैं Hamiltonian के momentum operator के Y components के साथ commutation relation निकानों तो आप ऐसी कर सकते हो रिजल्ट आएगा I H cross del V by del Y और ऐसी Hamiltonian operator का momentum operator के Z component के साथ commutation relation आएगा I H cross del V by del Z इसी तरह से आप important commutation relation को solve कर सकते हो ठीक है तो इसको पहुच करके नोग कर लो मैं मिटा रहा है अब बात करते हैं कि angular momentum operator पे किस टाप की commutation relation पूछी जा सकते हैं एक्जाम में तो देखो पहले मैं angular momentum operator बता देता हूं कि LX operator क्या है angular momentum operator का X comparator जिसकी value क्या होती है अगर यह X है तो क्या हो जागा Y P Z minus Z P Y यह सब operator form में रहेंगे ठीक है ऐसी LY का formula क्या हो जाएगा Y की बात क्या था Z P X minus X P Z ठीक है क्योंकि पहले operator form आपको पता होने चाहिए तदी है आप calculation करता होगे और ऐसी LZ operator क्या expression क्या होता है Z के बात क्या था X P Y minus Y P X ठीक है और total orbital angular momentum operator का expression क्या हो जाएगा L operator का square यहनि LX operator का square plus L Y operator का square plus LZ operator का square ठीक है तो पहले हम क्या करते है तो एन यह operator का A part किसके तब with position operator position operator ठीक है एक है करके हम सबके साथ निकाले है तो with position operator तो क्या हो जाएगा फर एक्जमपल LX का X के साथ communication relation निकाले तो क्या हो जाएगा तो देखो NX अब देखो इसे मैं स्थाई से solve नहीं करने वाला हूँ अब इसे हम directly operator form में ही solve करेंगे जैसे NX operator की value क्या होगी Y P Z minus Z P Y क्यों हो जाएगा X operator अब यहाँ पे क्यों तरूल लगेगा अगेन मैं आपको याद दिलादू A plus B, C वाला रूल लगेगा equal to क्या वाज़ेगा AC plus BC यह वाला रूल लगेगा तो क्या हो जाएगा Y P Z with X ठीक है minus Z P Y with X अच्छा इसको और solve करोगे तो अब जो रूल लगेंगे यहाँ पे वो होगा A B का C के साब commutation relation तो क्या हो जाएगा A B C plus A C B ठीक है यह वाला रूल लगेगा तो क्या हो जाएगा तो क्या हो जाएगा यह Y P Z X प्लस Y X E Z ठीक है ऐसी यहाँ पे करोगे minus आगे से पहले ही लगा है तो Z P यह square bracket है ठीक है P Y कॉमा X फिर minus Z X कॉमा P Y ठीक है जैसा फॉमला था हम as it is वैसे ही रखने है ठीक है और यह square bracket है यह कहें square bracket है ठीक है रिखो पहला operator बहा निकाला दोनों का commutation relation फिर पहले दोनों का commutation relation फिर दूसरा operator बहा निकाला फिर है यहाँ पहला operator बहा निकाला पहले दूसरे तीसरे का commutation relation फिर दूसरे operator को बहा निकाला और पहले तीसरे का commutation relation इस तरह के और अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो अभी ये सारे लेकिन अगर जब सेम होता है जैसे एकस पी एक्स होगा तब ही एक्जिस्ट करेगा तब एक्जिस्ट करेगा तो क्या होगा? माइ, आइज प्रोस होगा और अगर reverse होगा, यानि PX होगा, तो यह हो जागा minus IH cross, इस तरह से मैंने अभी पढ़ा रखें, तो जहां पर variable different है, 0, variable different 0, 0 and 0, यह सब मैंने आपको पढ़ा चुपा हूँ, तो कहने का मतलब है, यह permutation relation 0 है, ठीक है, इसी तरह से आप और भी relation proof कर सकते हूँ, मैं इसको मिट पहुच करके note करने, ठीक है, यह सारी commutation relation में आप तक करा चुपा हूँ, तो आप चिंदा मतलब, मिटा दू, तो यह commutation relation अगर 0 आई, तो इसी तरह से हम यह भी proof कर सकते हैं, ly का y operator के साथ commutation relation भी 0 होगा, और lz का z operator के साथ commutation relation भी 0 होगा, ठीक है, तो एक पॉम्ड़ा तो हमें यहां से मिली गया, ठीक है, अब दूसरा करते हैं, अब यह देखते हैं कि अगर different होता है, तो क्या होता है, जैसे lx और y हो, तो क्या होगा, तो lx की value अभी मैंने बताई थी, क्या है, y p z minus z py, यह सब operator form है, तो इनके उपर cap लगा देए, ठीक है, और यह y operator, अगें, सारे form लें लेखे हैं, apply अब दो, तो y, p, z, y cap, और minus z py का commutation किसके साथ होगा, y के साथ, ठीक है, अगें, इस तो और खूलना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, y को बहार निकालोगे, p, z का y के साथ commutation relation, plus y का y के साथ commutation relation होगा, तो z, p, z बहार आ जाएगा, ठीक है, और ऐसी यहाँ तो पहले से minus है, तो z जब बहार आएगा, तो py का y के साथ commutation relation निकलेगा, और जब z एंदर जाएगा, y के साथ commutation relation मनाएगा, तो p, z बहार चलाएगा, py बहार चलाएगा, ठीक है, तो इसके भी सारे formula में पहले से करा रखे हैं, तो हमें पहले से पता है, जब यहाँ पे p, momentum operator का अलग component है, और position operator का अलग component है, तो यह 0, यह दोनों सेम, position operator ने इसने 0, यह 0 नहीं होगा, और यह दोनों position operator ने इसने 0, तो क्या वाज आगा रिजाएगा, इसका रिजाएगा हम जानाते हैं, जैसे, जैसे p, x, x का यह होता है, तो py, y का क्या होगा, minus ih cat, सेम होता है, ठीक है, p, x, x का commutation relation minus ih cat है, तो py, py का भी commutation relation सेम होता है, तो क्या होगा, equal to, सारे component तो 0 होगा है, यह वाला नहीं होगा, तो यह वाला क्या होगा, आप minus पहले से है, minus z बाहर से है, और commutation relation क्या हो जाएगी, minus ih cross, तो क्या हो जाएगा, ih cross z, ठीक है, तो इसी करने से आप और भी commutation relation proof कर सकते हो, इसको पहुच करके रोट करें, ठीक है, तो कहने का मदलब है, कि इसका जो commutation relation का result आ रहा है, वो क्या आ रहा है, i, h cross, z, यह बहुत simple है, देखो, यहाँ x है, यह y है, तो आएगा z, इसका reverse कुछ ऐसा होगा, अगर y को पहले रखोगे, x को बार में रखोगे, तो इसका relation जस्ट उल्टा आएगा, minus i, h cross, z आएगा, इसमें कौन सी property यह जो रही है, मैंने अभी बताया था, कि a, b, equal होता है, minus b, ak, आपको याद भी दिलाते हैं, जादो, फाल्मुल, ताकि प्रैक्टिस हो जाएँ, दिखाई दे रहा है, clear हो जाएगा, ठीक है, ऐसी, similarly हम और भी relation proof कर सकते हैं, जैसे अगर यह ly हो, और यह z हो जाए, तो यह क्या हो जाएगा, देखो, y, z के बाद क्या आएगा, i, h cross, x, आप इसको proof कर सकते हो, आप चिंदा मत करो, आप इसे proof कर सकते हो, इसका reverse क्या हो जाएगा, z cross, ly, तो क्या हो जाएगा, minus, minus i, h cross, x operator, ठीक है, यह operator, ऐसी और क्या हो सकता है, l, z का x के सब commutation relation क्या होगा, z, x के बाद क्या आएगा, i, h cross, y, इसका reverse क्या बन जाएगा, x operator, l, z के साथ operate होगा, तो क्या बनेगा, minus i, h cross, y, तो इस तरह से आप, angular momentum operator क्या, किसी position operator के साथ, commutation relation calculate कर सकते हो, उसके formula यह है, आपकी, history के सामें, ठीक है, इसको बाद करते हैं, second point, यहीं, commutation relation of angular momentum operator, with momentum operator, momentum operator, ठीक है, तो कहने का मतलब है, पहला commutation relation क्या बनाते हैं, for example, lx का, px के साथ में, commutation relation बनाते हैं, ठीक है, तो lx का formula आपको बता है, क्या होता है, ypz, minus zpy, इस तरह से होता है, और इसको px के साथ relate करना है, या इसकी commutation relation लिकाल नहीं है, तो formula में अगर सारे लिखता हैं, तो क्या हो जाएगा यह, ycap, pz, px, और minus हो जाएगा, zpy, px, square bracket के अंदर, इसके भी formula सारे formula लिखे पढ़े हैं, तो आप बस apply करना शुरू कर दो, y, pz, px, ठीक है, minus, sorry, plus, y, px, pz, ठीक है, फिर यह जाएगा, minus, z, py, px, minus, z, px, और यह जाएगा, py, ठीक है, यह सारे के सारे commutation relation में आपको पढ़ा रहते हैं, कि momentum का momentum operator के साथ, किसी भी momentum component का momentum component के साथ, commutation relation 0, अगर operator, position operator और momentum operator अलग-अलग, direction के हैं, तो 0, यहाँ पे दोनों momentum है, तो 0, यहाँ पे momentum operator और position operator अलग-अलगर direction में, इस रहे 0, ठीक है, तो कुल मिला के, इसका जो result आया, वो 0 आया, इसको पहुच करके, नुट करके, ठीक है, इसी तरह से आप बाकी relationship भी proof कर सकते हो, ठीक है, अगर LX, PX का commutation relation 0 गो सकता है, तो LY, PY का commutation relation भी आप बड़े आराम से 0 proof कर सकते हैं, और इसी तरह से LZ, PZ का commutation relation भी बड़े आराम से 0 proof कर सकते हैं, ठीक है, तो एक formula तो यह रहे जिए, अब देखते हैं कि LX का PY के साब commutation relation क्या होगा, ठीक है, इसको proof करा होगा, और बाकी आपको खुझी, सॉट्पर तरीके से समझ में आ जाएगा कि कार लिप रजी रज़ता हैं, तो LX की value क्या है, YPZ माइनस ZPY, ठीक है, इन सभी के उपर के जरूर लगाना क्योंकि यह बता रहे हैं कि यह operator form ही है, अब देखों, यहाँ पर क्या होजाएगा, YPZ, PY, और यहाँ माइनस होजाएगा, माइनस ZPY, ठीक है, इसको solve करोगे तो क्या आ जाएगा, Y बहार आएगा, PZ, PY, प्लस YPY, PZ बहार जाएगा, माइनस Z बहार आएगा, PY, PY, माइनस Z अंदर जाएगा, PZ, Z, PY, और PY बहार जाएगा, इस तरह से यही सब formula में यूज करोगे, तो आपको practice हो जाएगा, दोनों मोमेंटम में इसलिए 0, यह 0 नहीं होगा, क्योंकि Y और PY है, यह हम पहले से जाएगा, ठीक है, और यह क्या हो जाएगा, यह दोनों मोमेंटम है 0, यहाँ पे Z डिरेक्शन में है बोजिशन, और मोमेंटम है Y डिरेक्शन में इसलिए 0, यह सब कोमेंटम इसलिए रिलेशन में कराई है, अच्छा, देखो, यहाँ पे Y, PY, इसके इक्वल होगा, X, P, X के, और इसकी वेलू क्या होती है, I, X, तो सब 0 होगा है, बस इसको ठोड़ के, तो क्या हो जाएगा, I, X, क्रोस, क्या हो जाना, P, Z, यह आंकर आजा है इसका, तो इसको और चके नोट कर लो, मैं मिटा रहूं, ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है, कि अग्दर मुझे इसका क्मेटेशन रिलेशन पता है, तो सिमेट्री अगर हम देखें, इसका क्मेटेशन रिलेशन क्या है, I, X, जिबो यह X है, यह Y है, तो यह क्या है, P, Z है, इसी तरह से, L, Y, P, Z, की क्मेटेशन रिलेशन क्या होगी, देखो, Y, Z, तो यह होगा, I, H, क्रोस, P, X, यह सब ऑपरेटर होंगे, ठीक है, और ऐसी, L, Z, कब P, X के सब क्मेटेशन रिलेशन, क्या होगा, देखो, L, X, X, Y, Y, Z, Z, X, तो क्या होगा, I, H, क्रोस, P, Y, ठीक है, इनका रिवर्स भी आपको पता है, क्या होगा, P, Y, L, X, क्या होगा, माइनस, I, H, क्रोस, P, Z, P, Z, L, Y, तो क्या होगा, यह सब आप रिलेशन प्रूफ कर सकते हो, जैसके मैंने कहले बादा रिलेशन को प्रूफ करा, ठीक है, माइनस, I, H, क्रोस, P, X, और ऐसी क्या होगा, प्रूफ करके लिख लिख लेख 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 लेख, तो क्या होगा, P, Z, P, Z, तो मैं मिलागा अब बात करते हैं एंगुलर मोमेंटम ओपरेटर की उसी के साथ कोमेटेशन रिलेशन क्या होगी यह जिए अब सीग डालेंगे विद इसल विद इसल विद इसल तो कहने का मिला है पहली कोमेटेशन रिलेशन LX की LX के साथ तो यह 0 हो जाएगी क्यों क्यों यहां के यह प्रोपर्टी यूज होगी कि A की A के साथ कोमेटेशन रिलेशन हमेशा 0 होती है तो LX की LX के साथ LX सॉरी LY की LY के साथ और LZ की LZ के साथ प्रमुटेशन रिलेशन जीरो होगी, यह सब ऑपरेटर हैं, ऑपरेटर के उपर आप क्याप जरूर लगाना, ठीक है, तो पहली रिलेशन तो बहुत सिंपल थी, अब दूसरी रिलेशन यहाँ होगी, पहली, LX की LY के साथ, इसको देखो, और फिर उसके बाद बाकी मैं आपसे खुजी सौंग कर रहा हूँ, ठीक है, तो देखो, LX की LY के साथ सिर्फ मुझे एक को खोलना है, तो LX को खोलना है, YPZ-ZPY, और LY को ऐसी रहन देते हैं, ठीक है, या, बैसे ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन मैं दूसरे बाले को खोल देता हूँ, क्योंकि बार बन में LX का इंजी नहीं करना जाता हूँ, तो इस बार दूसरी साथ से खोलता है, तो LX को सेम रहन देते हैं, और LY को खोल देते हैं, तो LY का, Y के बाद की आता है, ZPX- XPZ, ठीक है, यह आपका square bracket होगा, ठीक है, ZPX-XPZ, अब इसको आप solve करोगे तो LX का ZPX के सब commutation relation, minus LX का XPZ के सब commutation relation, ठीक है, ताकि आप दोनों तरह से मैंने कोल रहे हैं, तो आपको ज़्यादा समझना आदा है, ठीक है, अब इसको solve करना है, इसको solve करने के लिए जो formula आएगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर यह formula कैसा दिख रहा है, A, B, C, तो B कहले बाहर आएगा, A, C, प्लस, A, B जब अंदर जाएगे, तो C बाहर चलाएगा, इस तरह, अपलाई करो, तो क्या वाजाएगा यह, Z बाहर LX, PX, माइनस, सॉरी, प्लस, Z बाहर आएगा, आप Z को अंदर आदो, तो यह हो जाएगा, LX, Z, PX, ठीक है, माइनस, LX, पहले X पो बाहर निकालो, तो X बाहर निकला, LX, PZ, फिर, X को अंदर आदो, तो क्या हो जाएगा, माइनस, LX, X, PZ, ठीक है, अब यहाँ पे, वो रिजन्ट आ रहे हैं, जो अक्कत हम डिसकस पर चुके हैं, तो एज़े, for example, LX, PX, हम बता चुके हैं कि, LX, PX, इक्वल टू, LY, PY, इक्वल टू, LZ, PZ, इनकी वैलू जीरो होती है, तो क्या क्या जीरो दिख रहा हैं यहाँ पे, यह जीरो हो रहा है, और यह भी LX, LX भी जीरो होगा, LX और X भी जीरो होगा, यह सब हम पढ़ चुके हैं, जीरो जीरो नहीं होगी, वो क्या-क्या है, एक यह है, और एक यह टू है, ठीक है, जैसे इन दोनों का टाम का सिमेट्री देखो, ठीको, LX, अगर Z के साथ देखोगे, तो देखो, यह कौन सी रिलेशन बना रहा है, L, यह समझने के लिए, ऐसा करते हैं, ऐसे देखते हैं, ताकि आपको समझने आ है, जैसे अगर यह LX, Y है, तो इसका फॉम्मॉला हमने क्या बनाया था, IH प्रॉस Z, ठीक है, तो अगर यह ऐसा है, है, L, X, Z है, तो यह reverse है, जिसकी symmetry देखो, X के बाद Z नहीं आता है, Z के बाद X आता है, तो यहां पर क्या हो जागा, माइनस, IH क्रॉस, अब देखो, यहां कौन सी चीज़ मिसिंग है, जैसे यहां X था है, Y था तो आया Z, यहां X है, Z है तो आएगा, Y, तो यह 0, यह 0 करोंगे तो यह बलेगा, माइनस, IH क्रॉस, Y, P, X, यह सब क्या है, ओप रहता है, मैंने इसकी value रखी, अब इसकी value देखो, यह X के बाद Z आ रहा है, यह भी उल्टी symmetry है, कहने का मतलब है, हमने क्या पढ़ रखा था, वो देखो, LX, PY, क्या आएगा, IH क्रॉस, PZ, इस तरह से आएगा, ऐसी पढ़ रखा था, अगर X है, Y है, तो आएगा Z, सब relation में करा चुका हूँ, लेकिन यहाँ उल्टा है, LX है और यह PZ है, तो यह X के बाद Z आ रहा है, यहाँ पर आज़ागा, माइनस, IH क्रॉस, यहाँ देखो, X है, यहाँ Z है, तो क्या बचा, P9, पहले से ही है, माइनस X बाहर पहले से ही है, और रिजल्ट से क्या है है, माइनस IH क्रॉस, PY, ठीक है, इसको सॉल्ट करोगे, तो आप क्या रिजल्ट आएगा, इसका रिजल्ट आएगा, माइनस IH क्रॉस, बाहर ले ले लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, Y T X माइनस X T 1, अच्छा, यह रिलेशन कुछ जाने का चानी है, उपर देखो, उपर में कौन सी रिलेशन दिख लिए आपको दिखिया होगा, इस में से मैं माइनस को अंदर बेज़ दू, तो क्या हो जाएगा, IH क्रॉस, X P Y, माइनस Y P X, यह ओपरेटर की एक इक पॉजिशन होगे, आपको क्लियर ले दिख रहे हैं, यह क्या है, LZ है, देखो, X P Y, माइनस Y P X, यह क्या है, IH क्रॉस, LZ, तो यह इसका अंसर क्या आ रहा है, पहुच करके आप नोट कर लो, मैं डिरेक्ट रिजल्ट सामने ले देगा, ठीक है, मिता दूँ, तो कहने का मतलब क्या है, कि यहाँ पे भी आप सिमेट्री पे जिहां दोगे, तो उस आले रिलेशन आपको बड़े आराम से यादो जाएगे, जैसे यहाँ X है, यहाँ Y है, तो रिजल्ट आया, IH क्रॉस L, Z, ऐसी अगर यह L, Y, L, Z होगा, तो रिलेशन आएगा, IH क्रॉस Y, Z, X, L, X, L, X, और अगर यहाँ L, Z, L, X करने, तो कि यह सिमेट्री है, X, Y, Y, Z, Z, X, तो यह जाएगा, IH क्रॉस L, Y, इनके ओपर कैफ जरू लगा देना, ठीक है, यह सब क्या है, ओपरेटर है, इनका रिवर्च भी आप जानते हो, कैसा हो जाएगा, L, Y, L, X, क्या बलेगा, मैनस I, H, क्रॉस L, Z, L, Z, L, Y, क्या मिलेगा आपको, मैनस I, H, क्रॉस L, X, और, L, X, L, Z, आपको क्या मिलेगा, मैनस I, H, क्रॉस L, इस तरह से आप, क्मुटेशन रिलेशन के रिवर्च भी निकाल सकते हो, ठीक है, तो इस ताइप की क्मुटेशन रिलेशन थे, तो इनका पहुच करके, निकाल सकते हो, ठीक है, अब बात करते हैं, कि जो और्बिटल एंगुलर मोमेंटम की जो कंपोनेंट है, L, X, L, Z, ये जो कंपोनेंट है, इनका पहुच क्मुटेशन रिलेशन L स्कॉर के साब क्या होगा, है, L2 आप जामती हो, ये एंगुलर मोमेंट की स्कॉर होता है, वो LX का स्कॉर होता है, को मा, प्लस, L Y का स्कॉर होता है, प्लस, Z का स्कॉर होता है, ये भी इंपोर्टन रिलेशन है, येने का मैं पहले में, LX sorry L का LX के साथ commutation relation निकालना है ठीक है तो L square LX का commutation relation मुझे निकालना है तो अगेन मैं यहाँ पर sign operate नहीं करूँगा हम इसको solve करेंगे operator techniques जितने भी formula हमें सीखे रहे तो LX की value put करो LX square plus LY square plus LZ square और सामने क्या है LX तो यह क्या हो जाएगा LX operator का square LX plus LY operator का square LX plus LZ operator का square LX ठीक है अच्छा मैं आएगे जहाँ पर जो formula यूज हो रहा है वो देखो कोई function यह का यह operator के साथ operator function का operator के साथ commutation relation 0 होता है यह देखो LX square रही है LX है तो यह 0 हो जाएगा simple इस formula से अच्छा LY का LX के साथ commutation relation मनाने के लिए मैं ऐसा करता है LY को दो अजू कर लेता हूँ यहने का मतला LY का commutation relation LX के साथ plus यहाँ पर भी LZ LZ का commutation relation LX के साथ किस तरह formula वही है कि दिखा दो कौन साथ AB का sequence of commutation relation के लिए होता है A बाहर BC plus AC B बाहर तो कहने का मतलब है अगर यह दोनों सेम है तो एक बार LY एक साथ रहेगा इस साथ रहेगा left साथ और एक बार LY राइट साथ रहेगा अगर दोनों सेम है क्योंकि एक बार operator left साथ आ रहा है एक बार operator right साथ आ रहा है तो क्या जाएगा यह LY तुम करेंगे, एक बार L, Z को लेट साइज लेए, L, Z, L, X, फिर एक बार L, Z को रेट साइज लेए, L, Z, L, X, L, Z, ठीक है? सब पॉमले हमने पाइन रख्ण हैं, स्किमेट्री के और रोडि देखना, ठीक है? यह देखो क्या होगा मैं बता लेगा हूँ यह Y है यह X है तो च्या बनेगा Z बनेगा लेकिन Y के पाद X आरा किमेट्री ब्रेक हो रही है याने I X X L Z बनेगा यह यहाँ पर जिहां से देखो यह Y के पाद X आरा अगेन यह दोलों एकी पादिशन रिलेशन आरे माइनस I X X L Z बनेगा यह क्लियर हो गई बात अच्छा यहाँ पर जिहां से देखो यह पादिशन रिलेशन क्या है यहाँ पर L Z है L X है Z के बाद X आरा सिमिट्री सेम है यह बनेगा I X X क्रॉस क्या मिस्टिंग है y, तो ly जहां पर भी same computation relation है, यह बनेगा i h cross ly value put कर दो, तो क्या बनेगा यह minus i h cross ly lz यह सब operator है और इसकी value put करोगे तो क्या बनेगा इसकी value यह है तो minus i h cross lz ly ठीक है plus order exchange मत करना, क्योंकि यह operator है, इसकी order exchange नहीं होगे exchange करें कि हमें पहले wave function चाहिए, wave function लगा नहीं रहें तो हम exchange नहीं कर सकते, ऐसा नहीं लग सकते कि lz को पहले लग दें और ly को बाग में लग यह तभी कर पाएंगे, जब तक हमें operator में जब तर हमें wave function इसके उपर operate नहीं है, ठीक है, अभी यहां देखो, i h cross पहले क्या है, lz, फिर ly, यह प्लस का होगा, ठीक है, और फिर इसकी value पूट करोगे, तो प्लस, i h cross, पहले है, ly, फिर है, lz, ठीक हो, दो तर्म, ठीक हो, ly, lz, ly, lz, यह दोनों कहेंचेंचेंच यह क्या दोनों कहेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचेंचें इसको पहुच करके नोट कर लोग मिता रहा हूँ अब बात करते हैं Commutation Relation of Ladder Operator तो ladder operator आप लोग जानते हैं L प्लस operator क्या होता है L X प्लस I L Y यहाँ पर सब operator है तो केप लगा देना और ladder operator L माइनस क्या होता है L X माइनस I L 1 ठीक है तो इनकी Commutation Relation पहले position operator के साथ निकालते हैं तो हम तीन relation निकालेंगे फर्स्ट L प्लस की X के साथ फिर दूसरा calculate करेंगे यह number first question हो जाता है रिजन सामने लेख दिनगे और L प्लस की Y cap के साथ निकालेंगे यानि position operator Y के साथ निकालेंगे और L प्लस की तीसरी relation निकालेंगे Z operator के साथ फिर अब कैसे स्वरूप करना है अगें हम वेख function का यूज निकालेंगे direct operator method की help से इनका computation relation निकालेंगे तो L प्लस operator की value क्या होती है LX प्लस IL1 कॉमा X operator अब अगें यहाँ पे कौन सा rule लग जाएगा यह वाला A प्लस B कॉमा C तो इसमें क्या हो जाता है AC प्लस BC यह वाला रूर लगाएगे तो क्या हो जाएगा LX X के पहला commutation relation प्लस I बहर आजाएगा LYX दूसरा commutation relation यह समय ने आपको solve करा है ठीक है मैंने पहले ही मताया था जब LX और X होते हैं तो इनका commutation relation 0 हो जाता है ठीक है यहाँ पर रूर लिख देते हैं LX का X के साथ commutation relation ली 0 होगा in fact L Y का Y operator के साथ commutation relation 0 होगा इस तरह से हमें पहले से कुछ result पता है ऐसी L Z का Z के साथ commutation relation 0 होगा बट दूसरा commutation relation क्या है L Y X हमने पढ़ा है LX का Y के साथ commutation relation क्या होता है I H cross X Y आएगा Z ठीक है यहाँ पर क्या है उल्टा है रिवर्ट है ठीक है यहाँ पर क्या है L Y है और X इस साइड है अब देखो यहाँ पर सिमेट्री पूरी ब्रेक हो रही है यहाँ X Y के बाद Z आ रहा है यहाँ Y X तो आपको पता है यहाँ आएगा Z लेकिन निगेटिव का अई होप आपको समझ में आ रहा होगा ठीक है सिमेट्री देखो न X Y तो पूरी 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 यहाँ और L Y है Y X तो सिमेट्री ब्रेक हो रही है Y के बाद X आ रहा है तो रिजल्ट क्या आएगा I X X Z माइनस का I X X Z तो यहाँ वेलू पूट कर लो I बाहर से है माइनस I X X Z तो माइनस और I स्कॉर्ड यानि माइनस वन यह हो जाएगा H X Z तो पहला रिजल्ट क्या आगिया आपका H X Z ठीक है यह ओपरेटर है पूजिशन ओपरेटर अलॉग Z X अच्छा दूसरा पूमुटेशन रिलेशन निकाने L प्लस का पूजिशन ओपरेटर Y के साथ कॉमुटेशन रिलेशन यह कैसे आएगा अगेन L प्लस ओपरेटर के आप X प्लस लगा दो तो LX प्लस I LY कॉमा Y पूजिशन ओपरेटर अगेन यह वाला रूल लगाना पड़ेगा आपको कॉमुटेशन रिलेशन को सॉल्व करने के लिए तो LX का Y के साथ कॉमुटेशन रिलेशन प्लस I LY का Y के साथ कॉमुटेशन रिलेशन जब दोनों सेम होते हैं तो मैंने पहले बता दिया है कि result क्या आजाएगा 0 आजाएगा LY का Y के साथ यहां पर LXY है, यह मैं पहले ही से बता चुका हूं क्या आएगा, तो क्या जाएगा, IH cross LZ, तो हमारा रिजल्ट क्या आगया, equal to IH cross LZ, ठीक है, LZ की Z, only Z, ठीक है, यह operator है, यहां पर भी इसको सही करने, Z operator है, ठीक है, next, next commutation relation है, L plus की Z operator की साथ, तो क्या आजएगा, L plus का expression, LX plus ILY, Z position operator, इसको expand करोगी, तो LX, Z operator का commutation relation, plus ILY, Z का commutation relation, simple सी बात है, यहां, X पर इसकी Z है, तो आएगा Y, लेकिन symmetry क्या है, X के बाद Z आपता नहीं, Z के बाद X आपता है, यहां यहां पर देखो, Y के बाद Z आता है, obvious सी बाता आता है, तो plus I, result क्या आएगा, IH cross क्या missing है, X, तो result क्या आएगा, minus IH cross Y, और यह I सपर यहीं, minus H cross X, तो यहां से H cross, minus का H cross, कॉमन दे सकते हैं, result आएगा, X plus IY, खेंगा, तो इसका result आएगा, minus H cross, minus H cross, X plus IY, यहां पर सारे operator है, तो उनके उपर आप cap ज़रूर लगाना, ठीक है, next हमें क्या फैंड करना है, relation, commutation, relation, यहां पर एक line, ड्रॉ करदो तक कि आपको पता चल जाए, अब हमें same, L, Y, X का commutation relation निकाला है, sorry, L minus X cap का commutation relation निकाला है, ऐसी L minus Y का commutation relation निकालना है, फिर ऐसी हम क्या करेंगे, L minus Z का commutation relation निकालना है, ठीक है, ऐसा क्यों कर रहें, थाकि हमें पता चल जाए, symmetry कैसी होगी, clear हो कई बाद, तो symmetry का पता चल जाएगा, तो X की जगे जब PX आएगा, और X की जगे जब LX आएगा, तो result के आएगे, वो अपने आप proof होता चला जाएगा, ठीक है, तो for example, अभी मुझे क्या करना है, L जहाँ L plus है, वहाँ L minus use करना है, ठीक है, दिखाई जेगा, ठीक है, clear दिखाई जेगा, तो यह minus होगा, तो यह minus हो जाएगा, ठीक है, यह minus होगा, तो यह भी minus हो जाएगा, इसका result आपको पता है, इसका result 0 हो गया और यह आएगा, यहाँ पर minus हो जाएगा, minus I square यहनी यह हो जाएगा, minus I square यहनी minus H cross Z, ठीक है, इसका result आगे, minus H cross Z operator, ठीक है, अच्छा, यहाँ पर अगर minus लगा होगे, तो क्या देजनता है ना, तो यह minus हो जाएगा, यह minus हो जाएगा, ठीक है, यह तो 0 हो गया, और यह हो जाएगा, LXY, LXY, XYZ, ठीक है, I H cross Z, तो इसका result सेम रहा, I H cross Z operator, इसके साथ क्या होगा, यहाँ पर, again, क्योंकि हमने इसको minus कर रखा है, L minus, ladder operator का यूज़ कर रहे है, तो यहाँ पर क्या जाएगा, minus, तो यह minus हो जाएगा, ठीक है, तो यह minus हो जाएगा, तो minus I square, minus I square, यह यह plus हो जाएगा, ठीक है, अगर यह plus हो गया, तो, h cross plus का होगा, और यहाँ पर minus का sin हो जाएगा, ठीक है, तो इसका रिजल्द क्या है, h cross, x operator minus I, y operator, तो यहाँ पर कुछ इस तरह से symmetry दिख रहे है, ठीक है, यह तो रहा, symmetry का कमा, ठीक है, इसको पहुँच करके note कर लो, मैं मिटा रहा हूँ, तो अब लेडर operator की, momentum operator की साथ, commutation relation कैसी आईगी, यह देखते हैं, तो इस बार हम, sort part तरीके का यूज करेंगे, हम क्या करेंगे, position operator की symmetry को देखते हुए, momentum operator की क्या symmetry वरेगी, वो देखते हैं, कहने का मदलब है, कि L प्लस operator का, मुझे यहां पे PX की साथ, commutation है, तो यहां मैं PX के साथ, commutation relation मनाऊंगा, symmetry को देखते हैं, ठीक है, जैसे यहां, ladder operator का, L प्लस का, यहां पे, यहां, commutation relation, position operator Y के साथ, वाय है, तो यहां, momentum operator, PY के साथ, commutation relation मनाएंगे, स्मिन्टीज को देखे ओए एसी हेल प्लस ओपरीटर का यहाँ पे जैट के साथ कॉमतिशं रिलेशन मनाया तो हम यहाँ पे पीजेड अपरेडर के साथ कॉमतिशन रिलेशन मनाएंगे सिमिट्री को देखके अब देखो यहां एक्स है तो यहां जैड आया फ्लियर हो गई इपार ठीक है यहां प्लस का य ओपरेटर के साथ सब्सक्राइब यहां पर आएगा इस तरह से आपको सिमेट्री का यूज करके फटा-फट कॉमेटेशन रिलेशन सॉल्व करने पड़ेंगे ठीक है एक्जाम ने भी यहां तो करनी रहाओ एक्जाम ने भी अब जैसे यहां पर करता है एक्जाम पर ओपरेटर के इसाब सम्मेटेशन रिलेशन कहता है मायनस एस menis h k्रॉस x cash प्लस i y क्या हो यहां पर यहां पर X है वहाँ PX बन जाएगा जहां Y है वहाँ PY बन जाएगा और इस तरह से आप बहुत जल्दी से कोई साभी letter operator का commutation relation solve करके दिखा सकते हैं In fact आप L- operator का भी commutation relation मना सकते हैं For example L- par X के साथ commutation relation बता है तो हम यहां पर हम PX के साथ commutation relation मनाईएं तो X के साथ commutation relation क्या था आगे से minus आ गया था और X है तो यहाँ Z है यहाँ PX है तो PZ हो जाएगा minus H cross PZ ऐसी symmetry को देखती हुए L negative का PY के साथ commutation relation क्या हो जाएगा क्योंकि जब L negative का Y के साथ commutation relation था तो IH cross Z आ रहा था तो यहाँ पर PY है तो PZ आ जाएगा IH cross PZ हाई हो आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे हम symmetry का यूज करके फटा फट लेडर ओपरेटर के commutation relation को solve कर सकते हैं ठीक है और ऐसे ही पर एक्जामपल यहाँ L negative है उसका Z के साथ commutation relation है तो यहाँ मैं PZ के साथ commutation relation मनाऊँगा जब Z था तो X minus IY आ रहा था अब यहाँ PZ है तो यहाँ H cross PX minus I PY आ रहा था ठीक है जब Z था तो X Y आ रहा था तो जब PZ आ रहा था तो PX plus I PY आ रहा था ठीक है आप को होगे सार आपने यह कहते लिग दिया हमें प्रूफ करके दिखा दो चलो रैंडमली में दो प्रूफ करूँगा लेकिन उसके लिए आपको कौन कोंसे चलो करते हैं वैसे प्र एक्जामपल मैं उपर में यह वाला प्रूफ कर देता हूँ तो L प्लस का T Y के साथ कोमेटेशन रिलेशन आपको कैसे निकालना है वो देखो तो अगेर हम साई का यूज नहीं करेंगे सिर्फ कोमेटेशन रिलेशन के फॉर्मलों का यूज करेंगे तो L प्लस पाזה LX PLUS I LY । ठीक है इसका PY के साथ कोमेटेशन रिलेशन मकलना है तो क्या हो जागा LX थीक है एक कोमेटेशन रिलेशन प्लस आई L Y P1 तो मैंने बताया था जब कमेटेशन सेम होते हैं तो जो कोमेटेशन रिलेशन होता वो जिलो गया अब हमें इसको solve करना है इसको solve करने के लिए हमने पहले से कुछ relationship लिख वाई थी जैसे for example अगर यह LX है और यह PY है तो देखो यहां पे X Y आएगा relation I H cross क्योंकि यहां PY है तो आएगा PZ तो देखो तो symmetry देखो X Y आया PZ ठीक है एकसी और relation मना सकते for example LY PZ तो देखो यहां पे क्या आ रहा है यहां आएगा X I H cross अब पिकि यहां PZ है तो आएगा PX ठीक है आपको second वाली को देखना है हमेशा second वाली को देखना है second में अगर position है तो position आएगी momentum है तो momentum आएगा और angular momentum है तो angular momentum आएगा वो next case है वो देखने है ठीक है तो यहां पे यह relation हमें दीख रहा है तो क्या हो जाएगा I H cross PZ तो answer क्या आया देख्रों अच्छा एक और randomly मैं प्रूफ करा दूं कौन सा relation यह बाला एक नीचे वाली माइनस आई एल वाई ठीक है यहां पर है PZ तो एक बार PZ LX के साथ आएगा और फिर माइनस आई एक बार L Y के साथ PZ आएगा ठीक है तो यहां पर अलग अलग फॉम्ला आज़ा लेकर हमें सिमेट्री पर जाम लिए अगर यह एल एक्स है और यहां मोमेंटम में PZ आ तो देखो X के बाद Z नहीं आता जैट के बाद X आता ही है सिमेट्री है यह यहां माइनस I X प्लोश कोन गिया अपने हाँ ठीक है यहां पर देखो अगर यहां मोमेंटम है तो मोमेंटम आएगा पोजीशन है तो पोजीशन आएगे ठीक है क्लियर होगे बाद तो इसका दीजल क्या आगया X PZ की वैलू मैंने लिख दी माइनस I H क्रॉस P Y ठीक है और इसका इसका तो मैंने साहर लिखता है तो फॉम्ले का यूज कर लो ठीक है अब आपको पता है माइनस I H क्रॉस P Y और यहां क्या हो जागा माइनस I Sपार लो थे मैंनस तो मैंनस मैंनस प्लस H क्रॉस P X यहांसे H क्रॉस कॉमन ले लो तो यह हो जागा P X माइनस I P Y ठीक है ऑप देख लो तो आप इस तरह से symmetry का यूज करते हुए ladder operator की commutation relation shortcut तरीके से भी निख सकते हैं इसको पॉच करके नोट कर लो मैं मिटारू हम लेडर operator की angular momentum operator के साथ commutation relation बनाएंगे अगीं symmetry का यूज करके shortcut तरीके से बनाएंगे और उसके बाद प्रिव आपकी खुशी जिले में दोचार relation प्रूफ करेंगे तो अगीं हम क्या करेंगे L प्लस की जब हम L Y L X के जब commutation relation मनाएंगे तो symmetry का यूज करो देखो बताओ क्या आएगा देखो जब L प्लस के साथ X आता है L प्लस के साथ X आया तो H Z operator आया जब L प्लस के साथ P X आया तो H P Z operator आया अब L प्लस के साथ L X आया है तो H cross L Z operator आया symmetry देखो आँ ठीक है अगर यहां L X है तो यहां L Z आया यहां P X है तो P Z आ रहा है X है तो Z आ रहा है ऐसी हम यहां पे भी यूज करेंगे L प्लस का L Y एंगलर मोमेंटम operator के साथ competition relation क्या आएगा I H cross L Z कैसे बनाया ऊपर को देखो जब Y था तो Z आया P Y का तो P Z आया अब L Y है तो L Z आया सिंपल सी बात है अगें L प्लस का L Z के साथ competition relation क्या आएगा देखो जब Z है तो minus H cross X plus I Y आ रहा है जब P Z है तो minus H cross P X plus I P Y आ रहा है तो उसको देख के आप यह relation मना सकते हो L X plus I L Y ठीक है अब यहां से देखने वाली बात है L X plus I L Y L plus operator होता है तो इसको हम क्या लिख सकते है minus H cross L plus operator सब के उपर आप gap जबू लगा देख तो symmetry यहां यूज करते हुए हम इस तरह से competition relation को बहुत जल्दी ही calculate रहते हैं अब L negative के साथ L X का commutation relation क्या हो जाएगा तो देखो जब L negative के साथ X था तो minus H cross Z आया L negative के साथ जब P X था तो minus H cross P Z आया वैसे ही जब L negative का L के साथ L X आएगा तो minus H cross L Z आयेगा यह वो आपको समझ में आए होगा ऐसी L negative का ly के साथ commutation relation क्या हो जाएगा देखो जब l negative के साथ y आ रहा था तो i h cross z आया ठीक है जब l negative के साथ py आया तो i h cross p z आया तो वैसी जब l negative के साथ ly आ रहा है तो इसका result आएगा i h cross l z च्लियर हो विगा symmetry यही है जब x था तो z आया जब p x था तो z आ रहा है simple सी बात है अब ऐसे ही यहां पर भी proof कर सकते है आप l negative का l z के साथ commutation relation क्या आएगा minus देखो पहले उपर symmetry देखो नहीं तो गलती हो जाएगी symmetry क्या है l negative का z के साथ आया तो plus h cross x minus i y आ रहा है जब l negative का p z के साथ commutation relation आया तब भी plus आ रहा है लेकिन p x minus i py आ रहा है तो यहां पर भी positive relation आएगी और commutation relation का आज़र क्या होगा l x minus i ly आ रहा है ठीक है जब z था तो x plus i y आ रहा था जब p z है sorry जब z था तो x minus i y आ रहा है जब p z है तो p x minus p i y आ रहा है sorry जब अगें सोच लो एक बार देख लो ठीक है जब z था तो x minus i y आ रहा है जब p z है तो p x minus i py आ रहा है ऐसी जब l z है तो h cross l x minus i ly आ रहा है यह अगें एक operator है l x minus i ly क्या है ladder का minus operator तो क्या है यह answer हो जाएगा h cross l negative operator इस करें से हम symmetry का use करके बहुत जल्दी से commutation relation के problems को solve कर सकते हैं अब आप कहो होगे सर आपने यह जो symmetry relation मनाई लिए तो चलो सही है लेकिन proof करके भी दिखा दूँ तो proof करके दिखा देते हैं इस बार दूसरे लेंगे ठीक है इस बार हम यह लेंगे और यह वाला लेंगे ठीक है यह दो commutation relation क्यादा करेंगे l plus l x ठीक है तो l plus की वैलू क्या होती है l x plus i l y कॉमा l x तो इसको स्वांट करोगे तो l x कॉमा l x plus i l y l x ठीक है आपको बता है जब commutation relation में x का x component के साथ होता है तो यह commutation relation 0 आएगा अब मैं आपको यार दिलागू मैंने angular momentum operator के यह commutation relation करवा चुका हूँ जैसे l x ly होगा तो i h cross l z आएगा और l y l z होगा तो इसका result आएगा i h cross l x और अगर यहाँ पे l z l x होगा तो commutation relation के आएगा i h cross l y इस तरह से मैंने commutation relation proof करा है तो देखो यह just reverse है किसका l x l y था तो क्या होगा i तो पहले से बहाँ है याणि minus i h cross l z तो यह क्या हो जाएगा i square होता है minus और minus 1 और minus पहले से है याणि h cross l z यह answer होगा ठीक है इसका अंतर क्या है अब एक दूसर करा रहेते ताकि आपके मन को सामती में जाए और आप मेरी shortcut तरीके पर भरोसा करना सीख जाओ तो क्या हो जाएगा यह l minus l z ठीक है इसकी commutation relation देखो l minus का मतलब में है l x minus i ly comma l z तो क्या हो जाएगा l x l z minus i ly l z ठीक है l x l z किसका reverse है इसका reverse है reverse है तो minus i h cross l y हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा minus i ly agent क्या हो जाएगा क्या missing है x तो यह i h cross l x हो जाएगा अच्छा minus i h cross l y अब यहाँ देखो minus कहले से है और i square का हो जाए minus 1 तो यह हो जाएगा plus l h cross l x h cross l x अच्छा यहाँ पर h cross common आ रहा है तो h cross common आएगा तो यह हो जाएगा l x minus i l y यह इसको हम h cross l negative लेख सकते हैं तो यही सब result आ रहा है आप देख सकते हो ठीक है पहला result यह है और दूसरा इसको shortcut में ऐसे लिख सकते हैं तो इसको आप लोग watch करके note कर लोग मैं मिटा रहा हूँ अब बात करते हैं ladder operator की total angular momentum operator के साथ commutation relation क्या रहेगी कहने का मतलब है अब हमारा काम है कि L square का L plus के साथ commutation relation क्या होगा यह पता करने का और दूसरा L square का L minus के साथ commutation relation क्या होगा अब इसको कैसे calculate कर सकते हैं वो देखो L square L plus तो आपको यह पता है कि L देखो L square का expression हमें पता है मैं for example यहां लिख रहता हूँ L operator का square मतलब होता है L x का square plus L y operator का square plus L z operator का square यह होता है अगर मैं इस formula को solve का निकले इस commutation relation को solve का निकले यह वाला expression खोलूंगा तो question लंबा हो जाएगा मुझे shortcut तरीका चिखाना है तो shortcut क्या है इसका expression खोटा है तो जिसका expression खोटा है आप उसको खोल दो L plus का expression है L x plus I l y तो जो छोटा है उसको खोलना है बस ठीक है अब आपको क्या करना है L square का L x के साथ commutation relation देखना है plus I L operator के square का L y operator के साथ commutation relation देखना है हम ने यह commutation relation already करा चुका हूँ उनके result पड़पड लिख लेते हैं यहांपी तो उनका result क्या था देखो L operator का square L x के साथ commutation relation देखना है मैंने यह सब करवाया है L operator के square L y के साथ भी commutation relation 0 होता है यह भी करवाया है और L operator square का L z operator के साथ commutation relation 0 होता है यह सब result मैं पहले डिसकस कर चुका हूँ ठीक है तो जब आप इनके result को यहां को करोगे तो आपको दिख रहा है कि यह भी 0 और यह भी 0 यानि overall result 0 यानि आपका यह जो expression होगा इसका result आएगा ठीक है अब देख लेका है दूसरा commutation relation और यह भी 0 आना चाहिए मैं solve कर देता हूँ तो L square L negative तो आपको यहां पर L negative यह एक्स्प्रेशन को ला है तो L square क्योंकि L square का expression खोलोगे जो question का करने solve करने का method होगा वो लंबा होता चला लागा आपको कोसिस करना है कि method छोटा हो छोटा method करने के लिए हमें छोटे expression को खोलना पड़ेगा यानि L negative को खोलना पड़ेगा तो L negative खोलेगा तो L X minus I L Y होगा तो जब आप इसकी relation को solve करोगे तो क्या हो जागा L square L X के subcommutation relation ठीक है यह सब operator है इनके उपर आप cap जरू लगाते रहना ठीक है मैं भूल जारों लेकर आप लगाते रहना ठीक है minus I L square L1 ठीक है यह दोनों भी operator है मैंने पहले से इनके result लिए रखते हैं तो यह हो जाएगा 0 और यह भी हो जाएगा 0 यानि इसका result भी आया जीवा इसको आप लोग पोच करके load करों मैं मिठा दो अब देखते हैं कि ladder operator का ladder operator के साथ commutation relation क्या आएगा L plus का L minus के साथ commutation relation क्या आएगा ठीक है मैं आपको बता दू पहले से हम यह जानते हैं कि L plus का L plus के साथ commutation relation 0 आएगा और L minus का L minus के साथ commutation relation 0 आएगा यह क्यों हो रहा है क्योंकि एक property हमने पढ़ रखी है कि जब A operator A operator के साथ operate के साथ commutation relation इसका find करते हैं तो यह result हमेशा 0 आएगा है इंसक्ट हमने यह भी पढ़ा है कि function of A का A operator के साथ commutation relation हमेशा 0 आएगा तो इन दोनों property के base पे हम यह दोनों result तो बड़े आराम से calculate कर सकते हैं clear होगे आगा हाँ लेकिन इसका result क्या आएगा अगर इसका हमें पता चल गया तो आपको पता है L minus L plus का result आएगा वो इसका negative होगा तो पहले L plus L minus का result देख रहते हैं तो L plus L minus का commutation relation में को कैसे निकाला है तो पहले A को open करो ठीक है तो for example मैं L negative को open कर रहा है L plus L negative की value होती है L x plus sorry minus minus i l y ठीक है अब इसको आप solve करोगे तो क्या हो जगा यह L plus L x comma comma minus i l plus l y वैसे मैंने यह commutation relation आपको solve करा रखे लेकिन आपको याद नहीं होगा जब याद नहीं होगा तो उसके लिए यह काम कर सकते हम कि इसको और solve कर सकते हैं जो formula आपको याद नहीं है उसको और solve करो तो L plus की यहाँ पर value put करोगे तो L plus की value होती है L x plus i l y सब के उपर क्याप जरूर लगाना मैं भूल जारो लेकिन आप लगाना क्योंकि यह सब operator है ठीक है एक तो यह relation होगे minus i यहाँ पे भी पुलोगे तो L x plus i l y comma l 1 ठीक है सब के उपर क्याप आएगा क्योंकि यह सब क्या है operator है ठीक है इस तरह से यह सब के उपर क्याप आएगा और यह सब क्या है operator है अच्छा यहाँ पे इनको और सब करेंगे तो आप देखो इसका relation क्याब जाएगा L x L x की commutation relation plus i l y l x की commutation relation यहाँ पहले से minus i है ठीक है तो यह हो जाएगा L x l y की commutation relation अब जब यहाँ minus i है और यहाँ i है तो यह हो जाएगा minus i square और यह l y l y यह commutation relation होगी अच्छा यहाँ से आपको दिखरा है कि same variable की commutation relation 0 से x है x है तो 0 होगा commutation relation y है y है तो commutation relation 0 होगा और इनके रिज़ते मैं पहले से जालता हूं जासे हैं हमें पता है L x की L y के सब commutation relation क्या होगी i h cross l z l y की L z के सब commutation relation क्या होगी i h cross l x ठीक है ऐसी l z की l x के commutation relation क्या होगी i h cross l y ठीक है इस तरह से यह सब commutation relation हम solve कर चुके हैं लेकिन यहां पर reverse है जहां reverse होगा होगा माइनस लगा देना तो i तो पहले से है ठीक है l y l z की commutation relation रिवर्स है तो i h cross l z हो जाए और यहां पर इस की commutation relation यहां पहले minus i है और l x l y की commutation relation i h cross l z यह दोनों यह लोग क्या चीए है तो माइनस पहले से i square की value minus 1 होती है तो यह plus हो जाना तो h cross l z और यह क्या है minus पहले से है और i square यानि minus 1 तो minus minus plus तो plus h cross l z तो result आ रहा है 2 h cross l z तो इसका result हमें पहता चल गया 2 h cross l z अब क्योंकि यह reverse relation है तो यह minus का 2 h cross l z यह result आगा इसको आप prove कर सकते हो इसको इसकी method से आप prove कर सकते हो तो इसको पहुच करके note कर लो मैं मिठा रहा हूँ तो commutation relation के इतनी सारी फ्लोरी पढ़ाने के बाद कुछ interesting question है आप लोगों के लिए तो first question है Hamiltonian operator का momentum operator के साथ commutation relation क्या होगा पहला question next question है x का p x की part 5 के साथ commutation relation क्या होगा ठीक है यह सब क्या है operator है तो कैब ज़रूर लगा न third है question x square का t x square के साथ commutation relation क्या होगा और last question है आप लोगों के लिए fourth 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 यहां पे जगह आएगी नहीं ठीक है आ रही है fourth यहां पे Hamiltonian operator है Hamiltonian operator का momentum operator के साथ commutation relation calculate करना पहले से पता है Hamiltonian operator क्या होता है वह उसकी form लिख दे moment का momentum operator के साथ commutation relation तो यह क्या हो जाएगा P square by 2m का P के साथ commutation relation plus V यानि potential energy operator का P operator के साथ commutation relation अब मैंने पहले से बताया था तो यह हो जाएगा देखो P 1 upon 2m बाहर लो 1 upon 2m बाहर आगे क्योंकि यह constant आए P operator square था P operator के साथ commutation relation plus V P potential energy operator का momentum operator के साथ commutation relation जहाँ पर यह total momentum operator है यह कोई component नहीं है लेकि फिर भी हमने इसका बढ़ा है कि कोई function होता है A का तो A के साथ commutation relation 0 होता है तो देखो यह P है और यह P is का रहे है यह function of P है तो यह commutation relation 0 हो जाएगा अब हम इसको solve करना है potential energy operator का momentum energy operator के साथ commutation relation अब important बात क्या है थी इसका commutation relation वहने कभी अभी solve किया है नहीं तो इसको हम किसका operator sorry wave function method से नहीं खालेंगे इसका expression potential energy operator momentum operator और इसको किसके operate करना है wave function साई पे तो यह हो जागा V V operator P operator minus P operator V operator यह साई पे operate होगा ठीक है अब मैं आपको बतातू कि momentum total momentum operator का expression होता I h cross delta यह gradient I h cross gradient आगे से minus भी होता है ठीक है तो minus I h cross बहार ले रूँ तो यह हो जाएगा minus I h cross यह हो जाएगा V operator gradient minus gradient V operator यह operate होगा साई ठीक है अब जैसे आप साई को अंदर डालोगे I h cross और यह हो जाएगा V operator gradient और यह हो जाएगा minus gradient V साई दुनों का प्रोड़क्ट क्योंकि जो V operator होता है gradient साई हो गया फिर साई को छोड़िंगे और gradient V हो जाएगा इस तरह से ठीक है अच्छे यह पार्ट यह पार्ट सेम है दोनों cancel out हो गए यह माइनस ही यह माइनस है तो यह प्लस हो जाएगा IH cross साई gradient V अच्छा रिजल्ट क्या है इस खमर में मेरे पास कि V operator P operator के साथ commutation relation जब साई के operate होती है तो result आता IH cross साई gradient V अच्छा साई साई को हटा सकते हो तो यह हो जाएगा V operator का P operator के साथ commutation relation क्या होगा IH cross gradient V ठीक है तो यहाँ output कर दो तो हमारा result आ चुका है तो यह result क्या हो जाएगा IH cross gradient V ठीक है यह हमारा हमिल्टोन यह operator total momentum operator पे operate होता है तो ऐसा result मिलेगा ठीक है इसको pause करके note कर लो मैं मिटारू next question है second X operator का PX operator की power 5 से computation relation निकलना है तो इसके लिए इसके में एक फॉम्ला बताया था X PX की पार N वाला फॉम्ला यहां पर यही काम आएगा इसका विजन था IH cross यह नहीं था जितनी पावर है पहले वो आगे आए जाएगी तो पावर अगर N है तो N आगे आजएगा फिर IH cross और PX की एक पार कम हो जाएगी यह PX की पार N माइनस 1 अब यहां N की जगे क्या दिखाएगा आएगा IH cross और PX की एक पावर कम यह पावर फॉर यह answer number second अब थार्ड पॉशन क्या है ठीक है यह आप डिरेक्ली इस formula का यूज कर देगा अब थार्ड पॉशन गया है कि X operator का PX operator X operator के square का PX operator के square के साथ commutation relation तो पहले ऐसा करते हैं कि सिर्फ PX को multiply करके लिखते है For example X operator का square और यह क्या हो जाएगा PX operator PX यह दो operator का multiply के formula लिखते है ठीक है अब एक formula बताया था यहां पे लिख देते है ABC तो इसका formula क्या था ABC का formula था ABC right side आएगा plus BAC left side आएगा कहने का मतलब है जब 2 का multiply हो रहा हो तो एक बार commutation relation के right side भी आता है operator और एक बार commutation relation के left side भी आता है operator यहां दोनों operator स्टेम है X operator के explain PX operator ठीक है अब यहां पे एक और formula में use कर सकता हूं वो भी मैंने बना इसी के तरह बताया था कि अगर X की power N हो और यह PX हो तो इसका answer आता है N I H cross X की एक power कम यानि X की power N minus 1 इस relation को आप देखो तो यहां पे N की लिखे 2 है तो यह जगा 2 I H cross X की एक power कम यानि X और उसके पीछे क्या है PX operator प्लस PX पहले से है operator आगे इसका relation क्या है अगेन दोनों computation relation सेम है यानि यह जगा 2 I H cross X operator अब यह relation क्या आ गई 2 I H cross यह common term है और X operator PX operator प्लस PX operator अब इसके बाद आप ऐसा मत लिखे ना आप कहीं ऐसा ना लिखतो कि इन दोनों को आप जब add करोगे तो यह poor हो जाएगा I H cross X P X operator यह बिल्कुल गलत है I hope आपको समझने आरा होगा ठीक है कहने का मतलब क्या है कि यह operator है इनकी relation मलब इनकी multiplication को आप आगे पीछे नहीं कर सकते इसा नहीं कि X को आप पीछे ले जाओ X को आगे ले जाओ Because मैं आपको बता तूँ यह PX का मतलब क्या होता है minus I H cross del by del X यानि अगर X पीछे है तो सीधे डिफ्रेंस चीज़ों के 1 आ सकता है यानि इसके माइने पे हैं इसलिए मैंने को इस पैसली आपके यहां पे इस रूट किया है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप ऐसी गलती करो कि आप दोनों operator में आगर आपको लग रहा है X PX है और PX X है तो दोनों को आप add कर दो क्योंकि आप को विकिन दोनों का multiply तो सेमी होगा पर ऐसा नहीं है क्योंकि PX की value होती है यह है अब आपको पता है कि जब X पर operate होगा तो यह minus IH cross हो जाएगा बट लेकिन जब मतलब इसका मतलब यह होता है जब P operator X होता है तो PX X operator होता है लेकिन जब X PX operator होता है इसका मतलब क्या होता है एक्स operator PX होता है तो इसका मतलब क्या होता है कि X इस साइड है और यहां पर आया है IH cross del y del X अब यह चाहेगा तब भी X का differentiation नहीं होगा बट एक्स अगर इस साइड है तो इसका मतलब इसका differentiation होगा ठीक है इसी के वजह से मैं इन दोनों को add करने की सलाव बिल्कुल है कोसिस करना exam में कि कभी operator का multiplication को सेम मत समझना अगर X PX है तो PX X होगा ऐसा नहीं होता ठीक है आई होग आपको मेरी वास कमझ में आई होगी तो जो हमारा आंतर है वो यह है इसको पहुच करके लोग कर दो मैं मिचाना हो तो आज की इस वीडियो का last question है total angular momentum operator का square जब X के साथ commute करेगा तो कहने जलता है ठीक है यह नहीं L square X की commutation relation क्या होगी अब देखो X को आप खोल नहीं सकते तो मच्बूरी है कि L square को यह आप खोलोगे तो LX operator का square plus L Y operator का square plus L Z operator का square ऐसे ही दिखोगे और यहां X होगा ठीक है अब इसको और सॉलिट करोगे तो क्या हो जागा यह LX operator का square X plus L Y operator का square X plus L Z operator का square X clear होगे बात यहां पे सारे operator है तो cap लगाते है ना ठीक है आपको फदर जब X होता है X होता है तो operator के अंदर तो 0 होता है यह दोनों operator अगर X component के है तो result 0 होगा अब मुझे इन दोनों को solve करना है तो देखो इन दोनों relation को मैं L Y cap L Y cap का multiplication लिख सकता हूँ जो X के साथ commutation relation बना रहा है और इसको भी मैं कहते लिख सकता हूँ L Z का multiplication जो X के साथ commutation relation बना रहा है अब यहां पे अगेर वही पॉम्डा यह जोगा कि यहां पे अगर A B एक साथ है और C से commutation relation मना रहे है तो A पहले एक साथ आएगा B C का communication relation प्लस A C का commutation relation होगा तो B दूसरे साथ आएगा यानि जब यहां पे दोनों सेम है यानि एक L Y right side आएगा और एक L Y left side आएगा तो कहने का मनना है एक L Y को left side ले लो तो यह जाएगा L Y X के साथ commutation relation प्लस एक बार L Y को right side ले लो यानि L Y का X के साथ commutation relation और एक L Y right side आएगा इस तरह से एक इस relation के साथ भी होगा प्लस L Z L Z का X के साथ commutation relation प्लस L Z X का commutation relation और L Z एक right side यह commutation relation मैं आपको पहले से करा चुका हूँ इनका result का आता है यहां पे हम discuss कर लेते हैं लिगो अगर यह L X है और यह Y होगा तो इनकी commutation relation आएगी I H cross Z अगर यह L Y है और यह Z है तो इनकी commutation relation आएगी I H cross Y Z आएगा X और ऐसी L Z X के साथ commutation relation के आएगी I H cross Z X बचा Y इस तरह से हमने पहले से इनके region discuss का रूप कर चुके हैं तो direct region put कर दो symmetry यहां break होगी वहाँ minus sign आएगा जाएगा जैसे यहां Y के बाद X आ रहा है यानि L Y bracket के अंदर minus I H cross missing क्या है Y X Z ठीक है प्लस यहां पे भी same relation है तो क्या होगी माइनस I H cross Z यह L Y प्लस यहां पे देखो Z के बाद X R है रिलेशन हमें पता है तो L Z और bracket के अंदर क्या होगा I H cross Y operator प्लस इसकी relation same है तो क्या होगा I H cross Y operator L Z तो यहां पे हमें क्या relation में ही जगो दोनों में I H cross common है तो वह बहां निकाल लो कि कि I H cross number है कोई operator नहीं है तो यह हो जाएगा L Y operator Z operator प्लस Z operator L Y operator ठीक है फिर क्या होगा है प्लस यहां पे क्या आ रहे है क्या होगा I H cross और क्या हो रहे है L Z Y operator प्लस Y operator L Z operator अच्छा इसका बल्दा हमारा क्या रहे है यहां यह सबी जान को देख लेते हैं यानि L operator का square जब X के साथ commutation relation मनाता है तो इसको मैं सही से लिख दू positive वाले को पहले लेते हैं और एक symmetry बनाने की process करते हैं यहां के देखो यहां X है तो Y कहां दिख रहा है यहां दिख रहा है Y L Z प्लस Y L Z ठीक है अब Y आगे अब Z की बारी है minus I H cross Z L Y प्लस Z L Y L Y Z ठीक है यह mistake मत करना दोनों में मैंने बल्सी कर दी यही तो देखना है देखो यहां पर Y L Z है देखो Y L Z है लेकिन यह L Z Y है बस इनकी relation को आगे पीछे मत तर देना L Z Y और यहां Z L Y है L Y Z होगा देखो एक तरह से यह एक symmetry बन देगा कैसे देखो X Y Z अब क्या दूसरी relation मना सकता है पर एक्जामपर L स्क्वाइर वाइक है तो यह क्या होगा I H क्रॉस यहां Y है तो आएगा Z L देखो Y के बाद Z आ रहे आएगा Y Z और यह आएगा X प्लस L X Z माइनस I H क्रॉस अब देखो यहां पर Y Z अब बचा X L देखो यह एक बाद बताओं कि यहां पर X नहीं दिखना चाहिए समझने आदिए बाद देखो यहां X था तो यहां पर जित्ती भी relation है वो Y और Z के फॉर्म है यहां Y है तो जित्ती भी relation मनेंगी वो Z और X के फॉर्म मनेंगी तो X आगे है तो यह Z होजागा प्लस L Z X इन सब के ओपर कैप ज़रूर लगाते रहना क्योंकि यह सब क्या है आउपरेटर है अई वोप आपको समझ में आ रहा होगा एक और relation मना सकते है L स्वायर Z अब देखो इसकी relation क्या होगी I H cross Z के बाद क्या था X L Y प्लस L Y X और यहां पर देखो minus X आगया और Y पचेगा I H cross Y relation कि इसके साथ बनेगी Z hat यहीं X के साथ बनेगी X प्लस L X Y इस तरह से आप symmetry का यूच करके एक से ज़्याद़ा computation relation बहुत आराम से solve कर सकते हो इसको पॉच करके लोग करो तो फाइनली इस वीडियो में इतना ही वैसे मैंने इस वीडियो में कोसिस किया कि competition exam में या किसी university के exam में जितने भी question operators से related पूछे जा सकते थे या जितने भी question computation relation से पूछे जा सकते थे उन सभी को मैंने इस वीडियो में cover करने की कोसिस किया इसी वज़े से ये वीडियो काफी लंबा हो गया और अगर competition exam में या आपकी university के exam में कोई और commentation relation जो भी मैंने आज के इस वीडियो में नहीं बताई है वो आ जाती है तो आप इनी सब टेक्निक का यूज करना जो टेक्निक मैंने आज की इस वीडियो में सिखाई है commentation relation को solve करने के लिए उन्हें टेक्निक का आप यूज करके कि नए से नए question को और बड़े से बड़े question को जो commentation relation के उफर पूछे जा सकते हैं वो सबको आप बड़े ही आराम से solve कर पाऊगे अगर आप मेरी सारी टेक्निक सीख जाए होगे तो अगर ने सीखे तो यह इस वीडियो को बार बार देखते रहें क्योंकि वीडियो काफी लंबा है तो टाइम पास तो होई जाएगा तो इस वीडियो में इतना ही झाल को बार ने कर लंबा है में ले वीडियो को स्वादान से लंगे इतना हैं